Hello student, welcome back to my channel कॉमसे Geeta. तो आज का हमारा जो Topic है यहाँ पे सौंदर्यशास्त्र है, ये पार्ट टू है। इससे पहले मैंने आपको 130 questions कंप्लीट करा दिए हैं। यहाँ पर जो आपका स्टार्ट होगा वो 131 से स्टार्ट है। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। अगर आप यहाँ पे सौंदर्यशास्त्र का Topic कंप्लीट करना चाहते हैं तो पार्ट वन ज़रूर देखिएगा। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 131 से स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर 131 नंबर है जो क्वेश्चन है, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो ये जो लिखे हुए हैं कौन किससे संबंधित है। तो चलिए यहाँ पर हम पहले बात करते हैं हर्बर्ट रीड। तो हर्बर्ट रीड को सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो मीनिंग ऑफ आर्ट है, यानी कि इनकी जो पुस्तक है मीनिंग ऑफ आर्ट है, ये चीज़ आपका इससे संबंधित हो जाएगा। सुजैन लैंगर है, मतलब मीनिंग ऑफ आर्ट किसकी है आपका, मतलब हर्बर्ट रीड की हो जाएगी। और सुजान लैंगर है यहाँ पर आपका पीलिंग एंड फॉर्म हो जाएगा। यहाँ पे अस्ट ग्रॉम्ब्रिज हैं, तो अस्ट ग्रॉम्ब्रिज किससे संबंधित हो जाएंगे यहाँ पर आर्ट एंड इल्यूजन, और यहाँ पर लियो टॉल्स्टॉय आपका ये। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आपका बिल्कुल एकदम सीधा सीधा क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप बता सकते हैं कि यहाँ पर वन टू थ्री फोर, देखो यहाँ पर कभी-कभी हो सकता है कि एग्जाम में एकदम सीधे-सीधे भी कभी-कभी आ जाते हैं। तो यहाँ पर आप यहाँ पर ये मत सोचिए कि बिल्कुल एकदम सही, आपका तो आंसर ही बिल्कुल सभी मिल गए हैं सीधे, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा आपका वन टू थ्री फोर, मतलब जो कोड है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये जितना भी इंपॉर्टेंट है यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको सभी याद रखिएगा, ठीक है। यहाँ पे मीनिंग ऑफ आर्ट किसकी हो जाएगी, यहाँ पर हर्बर्ट रीड तो सभी लोग जानते हैं, सुजान लेकिन यहाँ पर पीलिंग एंड फॉर्म है। ग्रॉम्ब्रिज की हो जाएगी आर्ट एंड इल्यूजन है, ये इल्यूजन है, ठीक है। और यहाँ पे लियो टॉल्स्टॉय का व्हाट इज आर्ट या फिर कला क्या है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे बात करते हैं सुजान लैंगर कौन है, तो आपको बताना है कि सुजान लैंगर जो कौन थे, मूर्तिकार है, चित्रकार है, ग्राफिक कलाकार हैं या फिर सौंदर्य शास्त्री हैं। तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पे सुजान लैंगर क्या हो जाएंगे, सौंदर्य शास्त्री। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 133 की तरफ बढ़ते हैं कि रस सिद्धांत के प्रसिद्ध व्याख्याकार को पहचानना है। तो यहाँ पे जो रस सिद्धांत है, तो रस सिद्धांत को सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर किसका हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर अभिनव गुप्त का हो जाएगा। आनंदवर्धन की अगर हम बात करते हैं तो इनका कौन सा हो जाएगा, ध्वनि सिद्धांत। कौन सा हो जाएगा आपका, ध्वनि सिद्धांत हो जाएगा। अगर यहाँ पर हम नग्नजीत की बात करते हैं तो इनकी जो पुस्तक है यानी कि जो ग्रंथ है वो कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर चित्र लक्षण या नग्नजीत भी कह सकते हैं या फिर इनको भयजीत भी कह सकते हैं। वामन का अगर हम बात करते हैं तो वामन का कौन सा हो जाएगा आपका, रीतिमत, ठीक है। तो यहाँ पर जितना भी है वो आप सब जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो जो रीतिमत का आपका, आपका सिद्धांत हो जाएगा यहाँ पर आचार्य वामन का हो जाएगा। चलिए यहाँ पे एक सौ नंबर क्वेश्चन जो है आपका 134 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 134 कह रहा है कि एस्थेटिक, ठीक है, यहाँ पर एस्थेसिस है, ठीक है, एस्थेसिस जो है आपका किससे संबंधित है आपको बताना है। तो यहाँ पे है आनंद है, इंद्रिय संवेदना है, अभिव्यंजना है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर आप लोग जानते हैं कि जो हमारा एस्थेसिस है वो हमारा किससे संबंधित होता है, इंद्रिय से संबंधित होता है या फिर हम बोल सकते हैं इंद्रिय, ठीक है। जो हमारी इंद्रियां होती हैं जैसे कि हमारा आँख हो गया, नाक हो गया, कान हो गया, मुंह, जीभ, ये सब हमारी कौन सी होती हैं, मतलब जो होती हैं इंद्रियाँ होती हैं, तो इन्हीं के द्वारा ही हम यहाँ पर मतलब इसका जो देख सकते हैं, जो एस्थेटिक्स जो मतलब है हमारा, तो हमारा इंद्रिय संवेदना हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे एक नंबर क्वेश्चन नंबर है 135 है, व्हाट इज़ आर्ट. तो ये तो बिल्कुल अभी आया था कि कला क्या है या फिर व्हाट इज़ आर्ट, तो इसका राइट आंसर कौन सा होगा। तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर ये जो आंसर है तो बिल्कुल यहाँ पर कौन सा हो जाएगा आपका, तो लियो टॉल्स्टॉय हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा आपका, लियो टॉल्स्टॉय हो जाएगा। हर्बर्ट रीड की जरूर याद रखना, मीनिंग ऑफ आर्ट हो जाएगी, कि कौन सी हो जाएगी आपकी मीनिंग ऑफ आर्ट किसकी हो जाएगी, हर्बर्ट रीड की हो जाएगी। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बात करते हैं, यहाँ पे 136 है, यहाँ पर कुंतक ने किस सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। तो आपको बताना है जो कुंतक है उन्होंने किस सिद्धांत को प्रतिपादित किया है। यहाँ पे शब्द दिए हैं, रीति है, वक्रोक्ति है, अलंकार है या फिर औचित्य है। तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो कुंतक ने जो सिद्धांत दिया है वो कौन सा हो जाएगा आपका, वक्रोक्ति आपका हो जाएगा। ठीक है, अगर हम यहाँ पर बात करते हैं रीति का, तो रीति मत का जो सिद्धांत है वो कौन सा हो जाएगा आपका, बिल्कुल मैंने अभी बताया था यहाँ पर आचार्य वामन का हो जाएगा। ठीक है, अगर यहाँ पे अलंकार की बात करते हैं तो अलंकार का कौन सा हो जाएगा आपका, आचार्य भामह का हो जाएगा। ठीक है, और यहाँ पे अगर हम औचित्य की बात करते हैं तो औचित्य का कौन सा हो जाएगा, क्षेमेंद्र। ठीक है, तो ये जितने भी आपको बताए हैं आप इसको ज़रूर लर्न करिएगा। चलिए यहाँ पे एक नंबर मतलब एक सौ सैंतीस क्वेश्चन है आपका, बताना है कि यहाँ पर किसके अनुसार कला मनुष्य के काल्पनिक जीवन की अभिव्यक्ति है। तो आपको बताइएगा कि जो कला है मनुष्य के काल्पनिक जीवन की अभिव्यक्ति है, तो यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, यहाँ पे काल्पनिक जीवन की अभिव्यक्ति की बात कर रहा है। तो यहाँ पर आपको बताना है सिगमंड फ्रॉइड है, रॉजर फ्राई है, लियो टॉल्स्टॉय है या फिर क्लाइव बेल। तो यहाँ पे जो इसका आंसर हो जाएगा वो बिल्कुल आपका कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर रॉजर फ्राई हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं, यहाँ पर 138 है आपका क्वेश्चन। तो 138 क्वेश्चन कह रहा है कि यहाँ पर जो एक मिनट, यहाँ पर मतलब जो डी ऑप्शन भी है, चलिए तो यहाँ पर है ए बी सी डी, एक मिनट यहाँ पे सही कर दूँ मैं। प्लेटो ने किस सन में एकेडमी की स्थापना की? ठीक है, तो यहाँ पे क्या कह रहा है कि प्लेटो ने किस सन की एकेडमी की स्थापना करी जिसे यूरोप का प्रथम विश्वविद्यालय कहा जाता है। तो आपको बताना है कि कौन से मतलब जो स्थापना किसमें करी थी। यहाँ पर तीन सौ सतासी ईसा पूर्व है या फिर तीन सौ छियासी है, तीन सौ अट्ठासी है या फिर तीन सौ पिचासी है। तो इसका जो समय है वो कौन सा हो जाएगा आपका, तीन सौ सतासी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और ये भी बता देते हैं कि जो इन्होंने यहाँ पे प्लेटो ने जो मतलब खोली थी यहाँ पे अकादमी, वो कहाँ खोली थी, यहाँ पर एथेंस में खोली थी। ठीक है, चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर एक सौ उनतालीस कह रहा है यहाँ पर किसको किसको फादर ऑफ एस्थेटिक, तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर जो एस्थेटिक का पिता कहा जाता है वो किसको कहा जाता है या फिर सौंदर्य शास्त्र का पिता, ठीक है। तो यहाँ पर आप सभी लोग जानते हैं कि किसको कहा जाता है, तो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर बॉमगार्टन हो जाएगा। यहाँ पे 140 की तरफ बढ़ते हैं कि रिपब्लिक ग्रंथ किसके द्वारा लिखा गया है, तो बताइएगा कि अरस्तु है, प्लेटो है, कांट है या फिर फ्रॉयड है। तो सभी लोग जानते हैं कि जो रिपब्लिक है या फिर कह सकते हैं यहाँ पर एक सिंपोजियम, ये दो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको ज़रूर याद रखिएगा। तो यहाँ पर ये किसका हो जाएगा, तो यहाँ पर बिल्कुल आपका प्लेटो राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे 141 की तरफ बढ़ते हैं कि अत, यहाँ पर है अंतर्जगत, अंतर्जगत और बाह्य जगत के सामंजस्य की बात किसने कही है, यानी कि अंतर्जगत यानी कि अंदर की जो बात होती है, मतलब अन, मतलब अंदर जगत मतलब आंतरिक, ठीक है, आंतरिक जगत या फिर बाह्य जगत, जो बाहरी जगत के सामंजस्य की बात किसने कही है, तो बिल्कुल यहाँ पर किस राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर कांट हो जाएगा। और कांट क्या है, एक जर्मन दार्शनिक है। कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि जर्मन कौन है, यहाँ पर यूनान के कौन है, ये सब याद ज़रूर रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये है जर्मन दार्शनिक हो जाएंगे कौन, इमैनुअल कांट हो जाएंगे। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 142 की तरफ बढ़ते हैं। मॉडर्न पेंटर्स, मॉडर्न पेंटर्स नामक पुस्तक के लेखक कौन है, तो यहाँ पे सभी लोग जानते हैं कि जो मॉडर्न पेंटर्स के जो लेखक हैं वो कौन हो जाएंगे। आपको ऑप्शन दिए हैं तो ऑप्शन में से बताइएगा। तो यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर जॉन रस्किन हो जाएंगे। चलिए तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 143 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 143 की तरफ बढ़, क्वेश्चन नंबर 143 कह रहा है सांत्याना, ठीक है, जो सांत्याना है अपनी पुस्तक जा द सेंस ऑफ ब्यूटी के सौंदर्य के कितने आरे, मतलब जो है यहाँ पे कितने उल्लेख, ठीक है, यहाँ पे कितने उल्लेख किए हैं, तो आपको बताना है कि इन्होंने कितने करे हैं उल्लेख, ठीक है। तो यहाँ पे बताना है इसका राइट आंसर, मतलब 5 हैं, 4 हैं, 3 हैं या फिर 2 हैं। तो यहाँ पे द सेंस ऑफ ब्यूटी के जो सौंदर्य मतलब जो है यहाँ पर उन्होंने कितने कर करे हैं, 3 करे हैं। कितने करे हैं, 3। और ये भी बता देते हैं जो सांताना है, कभी-कभी पूछ लेता है एग्जाम में कि ये कहाँ के हैं, तो ये हो जाएंगे आपके अमेरिकी सौंदर्य शास्त्री। अभी आपने जर्मन के देखे थे, यहाँ पर इमैनुअल कांट देखे थे, ठीक है। तो यहाँ पे जितने भी हैं जर्मन के देखिएगा, और यहाँ पे जितना है यूनान के, जितना भी सब है वो सब आप इसको याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 144 की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 144 कह रहा है कि किसके अनुसार यहाँ पे सौंदर्य शास्त्र ललित कलाओं के दार्शनिक विकल्पों एवं समस्याओं के सैद्धांतिक, मतलब जो सैद्धांतिक, सैद्धांतिक देखो यहाँ पर हिंदी भी बड़ी हो जाती है टफ, तो यहाँ पे सैद्धांतिक निरूपण है। तो हर्बर्ट रीड है, वर्म यहाँ पर जो हर्बर्ट रीड है, ठीक है, या फिर वर्नन ली है, या फिर डब्ल्यू आपका वर्जर है, या फिर एस के लैंगर हैं। तो बताना है कि यहाँ पे जो सौंदर्य शास्त्र जो ललित कलाओं के दार्शनिक विकल्पों एवं समस्याओं का सैद्धांतिक निरूपण है, तो बिल्कुल यहाँ पर कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, एस के लैंगर हो जाएगा। यहाँ पे 145 की तरफ बढ़ते हैं कि आरोही क्रम में लगाना है। आरोही का मतलब क्या है कि सबसे पहले कौन आया है, यहाँ पर इसी हिसाब से लगाना है। तो बताना है कि बॉम गार्डन, पहले तो मैं आपका जो एक एक चीज़ है वो चीज़ आपको बता दूँ।
सबसे पहले इनका जो समय की पहले बात करते हैं, सबसे पहले हम बात करेंगे यहाँ पर किसकी बात करेंगे, यहाँ पर जो है पहले हम फ्रायड की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रायड आपका कितना हो जाएगा, जो इनका समय है, देखो आपका जो समय है तो ये तो चीज़ याद करना तभी आप उसको लगा पाएंगे, या तो आप इनका ऐसे ही 19वीं सदी से याद भी कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे 1856 इनका हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं, यहाँ पर हीगल की बात करते हैं, क्रोचे, चलो क्रोचे की बात कर लेते हैं, जो क्रोचे का यहाँ पर जो समय है, ठीक है, एक मिनट, स्टार्टिंग पहले आपको पहले बता देते हैं कि इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, तभी आपको और अच्छे समझ में आएगा, ठीक है। जो इसका राइट आंसर है वो आपका कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे वैसे यूथ में आपका बी दिया है, लेकिन आपको बता देते हैं जो इसका राइट आंसर है वो ए हो जाएगा। वो कैसे हो जाएगा, यहाँ पे अगर हम पहले बॉम गार्टन की बात करते हैं, बॉम गार्टन की अगर हम बात करें तो इनका जो समय है यहाँ पे 1714 हो जाएगा। अगर हम हीगल की बात करते हैं तो हीगल का जो समय है वो आपका कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे 1770 हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम क्रोचे की बात करते हैं तो क्रोचे का जो समय है, जो क्रोचे का समय है वो कौन सा हो जाएगा आपका, यहाँ पर 1866 हो जाएगा। कितना हो जाएगा आपका, 1866 हो जाएगा। अगर हम बात करते हैं यहाँ पर एक लास्ट हमारा रह गया है, कौन सा, फ्रॉयड रह गया है, तो ठीक है। तो यहाँ पे आपको फ्रॉयड का भी बताना है जो मतलब है, तो इनका कितना हो जाएगा आपका 1856, ठीक है। यहाँ पर 1856। अगर हम यहाँ पर इसी हिसाब से अगर हम देखते हैं तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो इसका जो राइट आंसर होगा वो सबसे पहले कौन आएगा यहाँ पर, 1714। 1714 आपका कौन सा है, बॉम गार्टन का है, ठीक है। तो जो बॉम गार्टन का है तो सबसे पहले बॉम गार्टन आना चाहिए, ठीक है। लेकिन यहाँ पे क्रोचे सबसे पहले है, क्रोचे का तो यहाँ पर 1856 है और ये यहाँ पे मतलब जो मतलब फ्रायड है 1856 है, तो ये पहले आना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन ही आपके गलत हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो सबसे पहले यहाँ पे बॉम गार्टन आना चाहिए, लेकिन यहाँ पर है जो माना है क्वेश्चन यहाँ पे क्रोचे सबसे पहले माना है, लेकिन ये राइट आंसर आपका ही हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो यहाँ पर अगर हम समय के हिसाब से देखते हैं तो वही राइट होगा, बस इसमें एक थोड़ा सा कई कभी कभी हो जाता है, इन लोग से भी गलती हो जाती है, तो यहाँ पे क्वेश्चन ही गलत कर दिया जाता है। चलिए तो यहाँ पे बात करते हैं किसने कहा यहाँ पे कला अंतः प्रज्ञा की अभिव्यक्ति है। तो यहाँ पे आपको बताना है कि देखो कला अंतः प्रज्ञा आ गया है, कभी भी याद रखना अगर अंतः प्रज्ञा आता है या फिर आपका आता है सहजानुभूति, ठीक है। कुछ चीज़ें पॉइंट मैं बता रही हूँ उसको याद रखिएगा, अंतः प्रज्ञा, सहजानुभूति या फिर बोल सकते हैं आपका इंट्यूशन, ठीक है। तो यहाँ पर इंट्यूशन का भी बोल सकते हैं, एक मिनट, एक है आपका अंतः प्रज्ञा, एक है आपका सहजानुभूति, ठीक है, और एक है बाकी मैंने का पार्ट वन में तो बता भी दिया है, और एक आपका हो सकता है आपका इंट्यूशन, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ ऐसे करके पूछ लिया जाता है, इंट्यूशन, सहजानुभूति, अंतःप्रज्ञा, तो ये आपका कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल क्रोचे हो जाएगा। यहाँ पे 147 की तरफ बढ़ते हैं।
क्वेश्चन नंबर एक सौ सैंतालीस कह रहा है कि यहाँ पे भट्ट नायक का रस निष्पत्ति संबंधी दृष्टिकोण कहलाता है। तो आपको बताना है कि आरोपवाद कहलाता है, अनुमितिवाद कहलाता है, अभिव्यक्तिवाद कहलाता है या फिर आपका मुक्तिवाद कहलाता है। तो यहाँ पे भट्ट नायक का जो रस निष्पत्ति जो संबंधी जहाँ पे दृष्टिकोण जो कहलाता है वो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर मुक्तिवाद हो जाएगा। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं आरोपवाद का, तो आरोपवाद का कौन सा हो जाएगा आपका? भट्ट लोल्लट हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा आपका? भट्ट लोल्लट। अगर हम अनुमितिवाद की बात करते हैं तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा आपका? शंकुक हो जाएगा। अगर हम अभिव्यक्ति की बात करते हैं तो अभिव्यक्ति का कौन सा हो जाएगा आपका? अभिनव गुप्त। ठीक है, तो ये चीज़ याद हो जाएगा आपको। ठीक है, तो यहाँ पर जो जितना भी मैंने याद बताया है तो आप उसको ज़रूर याद रखिएगा। ठीक है, अभिव्यक्ति का हो जाएगा आपका अभिनव गुप्त हो जाएगा, अनुमितिवाद का आपका शंकुक का हो जाएगा और यहाँ पे आरोपवाद है तो आरोपवाद का भट्ट लोल्लट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 148 की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे दर्शन शास्त्र की वह शाखा जो कला सौंदर्य का आस्वादन से संबंधित है, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो कौन सा संबंधित है दर्शन शास्त्र की, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर किसकी बात कर रहा होगा, तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर सौंदर्य शास्त्र की बात कर रहा है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास की बात करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ उनचास आप देख रहे होंगे कि प्लेटो ने कला को बताया कल्पना से उत्पन्न, कुशाग्र बुद्धि से उत्पन्न, सत्य की अनुकृति, यहाँ पे मात्र क्रीड़ा। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो सभी लोग बता देंगे यहाँ पे बिल्कुल सत्य की अनुकृति बताया है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 150 की तरफ बढ़ते हैं कि क्वेश्चन नंबर 150 कह रहा है यहाँ पर रस अनुभूति के संबंध में कौन से शास्त्र में व्यापक उल्लेख है? तो नाट्य शास्त्र है, कला विलास है, चित्र सूत्र है या फिर अर्थशास्त्र है। तो यहाँ पे बिल्कुल आप लोग जानते हैं कि रसानुभूति की अगर बात कही है तो यहाँ पर किससे संबंधित हो जाएगा आपका, तो बिल्कुल आपका नाट्य शास्त्र से संबंधित हो जाएगा। चलिए यहाँ पे एक सौ इक्यावन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ इक्यावन कह रहा है कि कला में अनुकरण के सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया है? तो यहाँ पे कांट है, हीगल है, अरस्तु है या फिर प्लेटो है। तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पे अनुकरण की बात कही है, यानी कि अनुकरण, अनुकरण क्या है आपका? इमिटेशन। ठीक है, अगर यहाँ पर इमिटेशन की बात कही है या फिर बोल सकते हैं यहाँ पर कौन सा आपका एक इमिटेशन याद करना है, एक आपको अनुकरण याद करना है, तीसरा आपको याद करना है कि यहाँ पर मैमेसिस थ्योरी। ठीक है, तो ये चीज़ जो आपको पॉइंट, आपको कुछ जो पॉइंट बता रही हूँ उसको आप ज़रूर याद रखिएगा, आपका क्वेश्चन बिल्कुल गलत नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है तो कौन सा हो जाएगा? अरस्तु। अगर यहाँ पर प्रथम की बात करते हैं मैमेसिस की तो आपका प्लेटो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे एक सौ बावन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर कह रहा है कि रस प्रमुख स्रोत है, तो आप लोग जानते हैं कि रस का जो प्रमुख स्रोत है वो कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पर बिल्कुल आपका नाट्य हो जाएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर किसकी तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका एक सौ तिरपन कह रहा है कि प्लेटो के पूर्व के दार्शनिक को क्या कहा जाता है। यहाँ पे एनोमिस्ट कहता है, एस्थोमिस्ट कहता है, या फिर सोफिस्ट कहते हैं, या फिर मॉडरिस्ट कहते हैं। यहाँ पे बात करते हैं प्लेटो के पूर्व से, जो यानी कि जो प्लेटो के पूर्व के जो दार्शनिक थे उसको क्या कहा जाता था, तो यहाँ पर बता देते हैं कि उसको यहाँ पर सोफिस्ट कहा जाता था। सोफिस्ट है यहाँ पर जो क्या होता था कि यहाँ पे जब एक या एक से अधिक कोई विषय की यहाँ पर योग्यता रखता था तो यहाँ पर उसे क्या कहा जाता था, सोफिस्ट कहा जाता था। जैसे कि यहाँ पे दर्शन हो गया, गणित हो गया, यहाँ पे जितनी भी विषय हैं मतलब हो, होता है कि मतलब एक से ज़्यादा विषय की अगर कोई यहाँ पर योग्यता धारित कर लेता है तो यहाँ पर क्या हो जाता है आपका, ये क्या कहलाते हैं आपका सोफिस्ट कहलाता है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बांटते हैं, यहाँ पर एक सौ चौवन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवन कह रहा है कि सौंदर्य शास्त्र के पितामह कौन कहे जाते हैं। फिर से वही चीज़ यहाँ पर क्वेश्चन रिपीट कर रहा है, तो आप सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर बॉमगार्टन हो जाएगा और इन्हीं की पुस्तक है यहाँ पर कौन सी आपकी एस्थेटिक हो जाएगी। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ पचपन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 155 कह रहा है कि भारतीय सौंदर्य शास्त्री को श्री नाम से संबोधित किया है। तो आपको बताना है कि यहाँ पे जो श्री नाम से संबोधित किया है वो किसको किया है। तो यहाँ पर बताना है ऋग्वेद है, महाभारत है, रामायण है, यहाँ पे चित्रसूत्र। तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर जब यहाँ पर महाभारत से तो कोई मतलब ही नहीं, यहाँ पे सब वो दिए हैं, तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा आपका, तो बिल्कुल आपका ऋग्वेद राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे एक सौ छप्पन की तरफ बढ़ते हैं कि यहाँ पे सौंदर्य शास्त्र जो दर्शन की एक शाखा थी, किसने एक नई पहचान दी। तो आप लोग जानते हैं कि प्लेटो, अरस्तु, बॉमगार्टन, अगस्टन। तो आपको पता है कि सौंदर्य शास्त्र की एक जर्गन की एक मतलब दर्शन की एक शाखा है। तो यहाँ पर सबसे पहले की अगर हम बात करें तो जब सौंदर्य शास्त्र के जो पिता कहे जाते हैं उन्हीं को ही यहाँ पर एक नई पहचान दी है, तो वो किसका नाम है, बॉमगार्टन राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर कहा है कि यहाँ पर एक सौ सत्तावन नंबर है, खूबसूरती देखने वालों की आंख में होती है, यह किसका कथन है। तो आपको बताना है ये जो कथन है वो किसका है कथन, खूबसूरती देखने वाले की आंख में होती है। तो बिल्कुल आपको बताना है तो किसने कहा है, तो यहाँ पर राइट आंसर किसका हो जाएगा, तो यहाँ पर इमैनुअल कांट का हो जाएगा। तो इमैनुअल कांट ने ही ये आपका कथन कहा था। चलिए यहाँ पे एक सौ अट्ठावन की तरफ बढ़ते हैं। एक सौ अट्ठावन क्वेश्चन कह रहा है कि हमारा टॉलस्टॉय, जो टॉलस्टॉय कला की किस विशेषता को महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं, सहज संक्रमण है, व्यापकता है, सहजानुभूति है या फिर कला में मनोरंजन है। तो आपको बताना है कि जो टॉलस्टॉय कला की विशेषता महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं। ठीक है, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत सारे, देखो ऐसा नहीं है कि मेरे मेरे साथ भी कभी-कभी होता है। तो यहाँ पर जो है नहीं कभी पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे टॉलस्टॉय कला की किस विशेषता को महत्वपूर्ण नहीं मानते हैं, तो यहाँ पर जो नहीं मानते हैं वो कला में मनोरंजन को नहीं मानते हैं। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ उनसठ कह रहा है कि कला सहज ज्ञान और अंतर्ज्ञान कहा है, ये किसने कहा है। तो आपको बताना है कि जो कला सहज ज्ञान या अंतर्ज्ञान है, तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, एक सहज ज्ञान यानी कि सहजानुभूति की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, सहजानुभूति की बात कर रहा है। एक तरफ यहाँ पर कह रहा है अंतर्ज्ञान यानी कि अंतःप्रज्ञा। अगर यहाँ पर इस चीज टाइप से कुछ भी चीज़ पूछा जाता है तो आप समझ जाइएगा कि किसकी बात कर रहा है, यहाँ पे क्रोचे की बात कर रहा है, या फिर इंग्लिश में बोल सकते हैं यहाँ पे इंट्यूशन बोल सकते हैं, ठीक है। तो दोनों ही चीज़ आप ज़रूर याद रखिएगा। चलिए, तो इसका राइट आंसर है यहाँ पर क्रोचे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं, हमारा हमारा है 160 है, तो यहाँ पर 160 है। यहाँ पर कला हमारे जीवन की अनिवार्य आवश्यकताओं से, यहाँ पर तो कुछ यहाँ पर 44, एक मिनट, यहाँ पर एक मिनट ही सही कर देती हूँ। अब बताना है आवश्यकता, मतलब कला हमारे जीवन की अनिवार्य आवश्यकताओं से मुक्त होती है, ये विचार किसका है? तो आपको बताना है क्लाइव बेल है, रॉजर फ्राई है, फ्रायड है या फिर हीगल है। तो यहाँ पे जो कला हमारे जीवन की अनिवार्य आवश्यकताओं से मुक्त होती है, ये किसका विचार हो जाएगा? तो यहाँ पे बिल्कुल रॉजर फ्राई का हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 161 की तरफ बढ़ते हैं। 161 कह रहा है हमारा क्वेश्चन, किसने कहा, किसने कहा सौंदर्य मानव की गतिविधियों में निहित होता है, वस्तुओं में नहीं, व्यक्ति की आध्यात्मिक शक्ति में। ठीक है, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो क्वेश्चन है आप देख रहे हैं कि यहाँ पर किसने कहा, किसने कहा सौंदर्य मानव की गतिविधियों में निहित होता है, वस्तुओं में नहीं, व्यक्ति की आध्यात्मिक शक्ति में। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन है आई ए रिचर्ड्स हैं, कांट हैं, टॉलस्टॉय हैं या फिर क्रोचे हैं। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर क्रोचे इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्रोचे ने ही कहा था कि सौंदर्य मानव की गतिविधियों में निहित होता है, वस्तुओं में नहीं, व्यक्ति की आध्यात्मिक शक्ति में। ठीक है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल क्रोचे हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है यहाँ पर, एक मिनट, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 162। तो 162 है क्रिटिक ऑफ जजमेंट। तो यहाँ पर ये वाली पुस्तक तो बहुत बार पूछी जा मतलब जा चुकी है, तो आप समझ ही रहे होंगे कि ये पुस्तक का जो है यहाँ पर इसकी सौंदर्य की व्याख्या किसने करी है, तो बिल्कुल इसका राइट हो जाएगा आपका इमैनुअल कांट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 163 की तरफ बढ़ते हैं। किसके अनुसार सच्चे सौंदर्य शास्त्र का आंतरिक नेत्र से होता है, बाह्य से नहीं? मतलब ये किसका आपका कथन है, तो किसके अनुसार है कि सच्चे सौंदर्य का दर्शन आंतरिक नेत्र से होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर बाह्य से नहीं। रीड एंड जो एडिसन है या फिर सेफ्सबरी है या फिर हचेसन है, तो यहाँ पर जो है तो किसके अनुसार, तो बिल्कुल यहाँ पर हचेसन के अनुसार हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 164 है, तो यहाँ पर 164 में आपको सुमेलित करना है, आपको बताना है। देखो यहाँ पर अगर आप लोग जानते होंगे तो बहुत जल्दी से आंसर कर देंगे। तो अभी मैंने बिल्कुल बताया था यहाँ पे जो अलंकार का अलंकार का सिद्धांत है वो किसका हो जाएगा, यहाँ पर आचार्य भामह का हो जाएगा। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर बात करते हैं अनुमिति सिद्धांत, अगर हम बात करते हैं अनुमिति सिद्धांत का तो ये किसका हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका शंकुक का हो जाएगा। अगर हम ध्वनि सिद्धांत की बात करते हैं तो किसका हो जाएगा, आपका आनंद वर्धन का हो जाएगा। ठीक है, यानी कि आपका अलंकार, एक मिनट यहाँ पे शुरू से कर देती हूँ।
अगर आपका अलंकार का सिद्धांत है तो कौन सा हो जाएगा आपका? भामा का हो जाएगा। और यहाँ पे अनुमिति का सिद्धांत करेंगे तो शंकुक का हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे किसका हो जाएगा? शंकुक का हो जाएगा। ध्वनि सिद्धांत की अगर हम बात करते हैं तो किसका हो जाएगा आपका? आनंदवर्धन हो जाएगा। अभिव्यक्ति का सिद्धांत की बात करते हैं तो कौन सा हो जाएगा आपका? अभिनव गुप्त का हो जाएगा, ठीक है। तीसरा, तो आप ये चीज़ को चेक कर लीजिए, ठीक है। चलिए यहाँ पर बात करते हैं 165। तो 165 का जो आंसर है आपको बताना है, इसमें भी सुमिलित करना है कि जो अल्बर्ट, जो अल्बर्ट एल्चिन है यहाँ पर इनका किससे संबंधित है तो आपको बताना है। यहाँ पर जो है पुस्तक है तो दिए हैं तो पुस्तक के नाम बताने हैं। पहले अल्बर्ट अर्चिन की बात करते हैं तो इनका कौन सा हो जाएगा? आर्ट एंड, यहाँ पर एक मिनट, आर्ट एंड विजुअल पर मतलब परसेप्शन, ठीक है। तो यहाँ पर आर्ट एंड विजुअल परसेप्शन, तो इसका जो है यहाँ पे 4 नंबर ए रुडोल्फ है, तो ए रुडोल्फ का हो जाएगा पर्पस ऑफ आर्ट हो जाएगा, ठीक है। कौन सा हो जाएगा? पर्पस ऑफ आर्ट हो जाएगा, ये 3 नंबर। जॉन रस्किन की अगर हम बात करते हैं ये कौन सा हो जाएगा आपका? मॉडर्न पेंटर्स हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड, ठीक है। अब हम बात करते हैं ग्रॉम्ब्रिज, एक हमारा लास्ट बचा है ग्रॉम्ब्रिज का, तो यहाँ पे आर्ट एंड इल्यूजन, तो ये इनकी पुस्तक है ग्रॉम्ब्रिज वाली, ये ज़रूर याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। वैसे पुस्तक तो यहाँ पे मॉडर्न पेंटर्स भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ज़रूर याद रखिएगा कि किसकी हो जाएगी यहाँ पर मॉडर्न पेंटर्स आपकी रुडोल्फ की हो जाएगी, ठीक है। और पर्पस ऑफ आर्ट की जॉन रस्किन की और ई एच ग्रॉम्ब्रिज की आर्ट एंड विजुअल परसेप्शन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन कह रहा है कि 166 है हमारा अनुमिति का सिद्धांत, जो अनुमितिवाद का फिर से सिद्धांत आ गया है। तो बिल्कुल मैंने अभी बताया था कि अनुमितिवाद का सिद्धांत जो दिया है वो किसका हो जाएगा आपका, तो बिल्कुल यहाँ पर चार शंकु का हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर याद रखिएगा अलंकार का अगर सिद्धांत पूछता है तो कौन सा हो जाएगा आपका? भामा का हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ याद रखना, ठीक है। इससे पहले मैंने क्वेश्चन में बता दिया है। क्वेश्चन नंबर कह रहा है हमारा 167 कह रहा है पुस्तक, अब फिर से पुस्तक आपका आ रहा है कि यहाँ पर कौन सी पुस्तक है, कंपैरेटिव, कंपैरेटिव एस्थेटिक के रचयिता कौन है। तो आपको बताना है कि यहाँ पे जो कंपैरेटिव एस्थेटिक के जो लेखक हैं, रचयिता हैं, वो कौन है। Doctor Nagendra, K C Pandey, M S Randhawa, Manohar Kaul. तो वहाँ पर बिल्कुल कौन हो जाएंगे आपके, के सी पांडे हो जाएंगे। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं 168 की तरफ। ध्वनि सिद्धांत से संबंध है, फिर से देखो यहाँ पे क्वेश्चन आ गया है, तो यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे जब ध्वनि सिद्धांत की बात कर रहा है तो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर आनंदवर्धन हो जाएगा। अगर हम भामा की बात करते हैं तो कौन सा हो जाएगा आपका, अलंकार का सिद्धांत हो जाएगा। किसका हो जाएगा, अलंकार का सिद्धांत, ठीक है, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अभिनव गुप्त का कौन सा हो जाएगा, अभी बताया था मैंने, कौन सा बताया था, तो अभिव्यक्तिवाद का सिद्धांत हो जाएगा, ठीक है। ये कुछ चीज़ छोटी छोटी चीज़ हैं, आप ज़रूर याद रखिएगा। चलिए अब बढ़ते हैं हम वहाँ पर एक सौ उनहत्तर की तरफ बढ़ते हैं। कभी-कभी देखो नंबर भी ऐसे होते हैं ना, तो कभी-कभी 189, एक सौ नवासी, एक सौ उनासी <laughs> एक सौ उनहत्तर है ना, बड़ा कंफ्यूजन करते हैं हिंदी वाले। चलिए यहाँ पे बात करते हैं एक सौ उनहत्तर क्वेश्चन की। यहाँ पर पुस्तक भारतीय चित्रकला के लेखक कौन है? कलिंगवुड है, Herbert Read, Percy Brown, E Gombrich. ठीक है, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो भारतीय चित्रकला के लेखक है, तो सभी लोग जानते हैं कि जो भारतीय कला चित्रकला के लेखक है वो कौन हो जाएंगे, तो यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पर पर्सी ब्राउन हो जाएंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर बात करते हैं 170 है। यहाँ पर, यहाँ पर आपको ए और आर कथन दिए हैं, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो कूट है, ठीक है, आपको बताना है अभी कथन एक में तर्क दिया है। पहले की हम बात करते हैं कि यहाँ पे पाश्चात्य दर्शन और कला भारतीय कलाकार की सोच क्रिया को प्रभावित करते हैं, तो ये बिल्कुल राइट हो जाएगा। यहाँ पर पाश्चात्य यथार्थवाद ने भारतीय कला को अभिप्रेरित नहीं किया, ऐसा नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है वो कौन सा हो जाएगा, मतलब ए तो सही है यहाँ पर, लेकिन आपका कौन सा हो जाएगा, आर गलत हो जाएगा, तो ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। चलिए तो यहाँ पर हम बात करते हैं 171 की बात करते हैं। 171 कह रहा है कि भारतीय सौंदर्य शास्त्र के वेदांत के आधार पर अभिव्यक्तिवाद सिद्धांत ने किसने प्रतिपादित किया है, तो आपको बताना है आनंदवर्धन है या फिर अभिनव गुप्त। ये तो बिल्कुल अभी क्वेश्चन आया था कि मैंने अभिव्यक्तिवाद सिद्धांत की अभी भी बात कही थी, तो किसका हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर अभिनव गुप्त का हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 172 की बात करते हैं कि भारतीय जो अभिकथन दिया है यहाँ पे भारतीय रस सिद्धांत में नौवां रस जो शांत रस नाट्यशास्त्र, तो आप समझ रहे होंगे, तो जब नौवां रस है बिल्कुल सही है, नाट्यशास्त्र में भरत मुनि द्वारा वर्णित आठ रसों के अतिरिक्त था, बिल्कुल अतिरिक्त था, ये अभिनव गुप्त द्वारा प्रतिपादित किया गया था, ये भी बिल्कुल राइट है। यहाँ पे अभिनव गुप्त का मानना है कि जब मीन जब मन, ठीक है, यहाँ पर सभी भावनाओं के परे जाता है तो ये शांत रहता है, ये भी बिल्कुल राइट है। तो यहाँ पर जो है ऑप्शन वो कौन सा हो जाएगा आपका, तो बिल्कुल आपका ए और आर दोनों राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 173 कह रहा है यहाँ पर भारतीय सौंदर्य शास्त्र में भरत के पाश्चात्य, ठीक है, कौन विशिष्टक मतलब जो विशिष्ट विशिष्टतम प्रवर्तक थे, ठीक है, यहाँ पे भारतीय सौंदर्य शास्त्र में भरत मतलब भरत के पाश्चात्य कौन विशिष्टतम प्रवर्तक थे, तो आपको बताना है कौन है, तो बिल्कुल यहाँ पर कौन हो जाएगा, अभिनव गुप्त हो जाएंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, 174 की बात करते हैं। यहाँ पर उस भारतीय दार्शनिक का नाम बताइए जिसने नवे रस का परिचय दिया। ये भी बहुत ज़्यादा आसान है, तो बिल्कुल कौन सा हो जाएगा यहाँ पर, अभिनव गुप्त हो जाएगा। और नवा रस कौन सा है आपका, शांत रस है। ठीक है, ये भी सबको पता ही होगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। यहाँ पर 175 कह रहा है कि भारतीय साहित्य में सौंदर्य शास्त्र का सामान्यतः किसके साथ संबंधित किया है, तो यहाँ पर आपको बात मतलब किसकी बात कर रहा है, सौंदर्य की बात कर रहा है। तो आपको पता है कि सौंदर्य शास्त्र में जब अगर बात आती है तो किसकी बात करते हैं हम, रस की बात करते हैं। चलिए यहाँ पे 176 की तरफ बढ़ते हैं। आर्ट एंड सोसाइटी के लेखक कौन है, ये भी क्वेश्चन बहुत ज़्यादा आसान है, तो बताइए इसका राइट आंसर कौन सा है।
बताइएगा। तो यहाँ पे बिल्कुल आपका कौन सा हो जाएगा, हर्बर्ट रीड इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक यहाँ पर हर्बर्ट रीड की द मीनिंग ऑफ आर्ट पुस्तक ज़रूर याद रखना, इसको मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, इंपॉर्टेंट है इसलिए। ठीक है, तो द मीनिंग ऑफ आर्ट ज़रूर याद रखना। ठीक है, तो ये बाकी आर्ट एंड सोसाइटी भी किसकी हो जाएगी, यहाँ पर हर्बर्ट रीड की हो जाएगी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बात करते हैं। 177 हमारा कह रहा है कांट की कौन सी पुस्तक है। ठीक है, तो यहाँ पे इमैनुअल कांट है, तो ठीक है, यहाँ पे कांट है, कांट की कौन सी पुस्तक है तो आपको बताना है। यहाँ पे जजमेंट है या यानी कि क्रिटिक ऑफ जजमेंट। ठीक है, यहाँ पे पूरा नाम नहीं दिया है, एग्जाम में ऐसा ही आया है। तो यहाँ पे क्रिटिक ऑफ द मतलब power of judgement, the man, यहाँ पे इनमें से कोई नहीं। बहुत सारे स्टूडेंट तो यहाँ पर उसको कंफ्यूज करके ये राइट करके आएंगे, लेकिन इसका राइट नहीं है आंसर। इसका राइट कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे क्रिटिक ऑफ जजमेंट हो जाएगा। यहाँ पे किसकी है पुस्तक, ये इमैनुअल कांट की हो जाएगी। चलिए यहाँ पे 178 की तरफ बढ़ते हैं। एस्थेटिक शब्द किस भाषा से लिया गया है, तो आपको बताना है कि जो एस्थेटिक शब्द लिया गया है वो बिल्कुल यहाँ पर यूनानी भाषा का शब्द है। ठीक है, तो ये भी चीज़ याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन 179। यहाँ पर प्लेटो की पुस्तक का नाम बताना है, तो आपका बताना है जो प्लेटो की पुस्तक है यहाँ पर कौन सी है, ई आन है मतलब ई ऑन, या फिर कला क्या है, कला क्या है तो ये तो पता ही है आपका व्हाट इज़ आर्ट, ये किसकी हो जाएगी, आपकी टॉलस्टॉय की हो जाएगी। किसकी हो जाएगी, टॉलस्टॉय की हो जाएगी। ठीक है, द लास्ट जजमेंट, तो लास्ट जजमेंट आपका ये मतलब प्लेटो की पुस्तक पूछ रहा है, तो प्लेटो की पुस्तक है वो कौन सी हो जाएगी आपका, तो बिल्कुल यहाँ पर ई ऑन हो जाएगी। इसके अलावा द रिपब्लिक ज़रूर याद रखना, एक सिंपोजियम ये भी ज़रूर याद रखिएगा। ठीक है, ये आपकी कौन सी हो जाएगी, ई ऑन। ठीक है, ई ऑन ऐसे करके भी कभी-कभी एग्जाम में पूछ सकता है। ठीक है, तो चलिए ये चीज़ हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। यहाँ पर 180 नंबर है हमारा, कला उपयोगिता के लिए किसने कहा है, कला उपयोगिता के लिए। ठीक है, यहाँ कला उपयोगिता के लिए है किसने कहा, अरस्तु, कांट, रस्किन, प्लेटो। तो यहाँ पर जो कला उपयोगिता के लिए है ये अरस्तु ने ही कहा है। इसका राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। यहाँ पे बढ़ते हैं 181 की तरफ बढ़ते हैं। फ्रॉयड ने मनुष्य को, मनुष्य के मन को कितनी अवस्थाओं में वर्गीकृत किया है, तो आपको बताना है। 3 है, 4 है, 2 है, 1 है। तो बता देते हैं कि यहाँ पे जो फ्रॉयड ने मनुष्य के मन की जो मतलब जो होती है अवस्थाओं को 3 भागों में विभाजित किया है। ठीक है, एक हमारा है चेतन, एक हमारा है आपका अवचेतन, ठीक है, और तीसरा आपका कौन सा हो जाएगा, अचेतन। ठीक है, यहाँ पे अचेतन, लेकिन यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है कि जो मन यानी कि जो हमारा मन होता है वो हमारी उसका कोई भी लिमिट नहीं होती है। ये तो है, मन तो हमारा कोई लिमिट होती ही नहीं है। मन हमारा एक बार में पता नहीं कितनी बार में बदल जाता है, होता है कि नहीं। कम से कम यहाँ पर ये बोलते भी हैं कि यहाँ पर जो मन है हमारा जो मन है मतलब तीन से आपका तीन हजार बन जाता है। <laughs> ठीक है, तो यहाँ पर मन का कोई वो नहीं। चलिए यहाँ पे बात करते हैं चेतन, अवचेतन और आपका अचेतन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। फ्रायड की बात हो गई है, अब हम बात करते हैं यहाँ पे टॉल्स्टॉय ने कौन सा सिद्धांत दिया है। फिर तो यहाँ पर आप समझ रहे हैं कि यहाँ पे टॉल्स्टॉय की बात कर रही है, यहाँ पर यथार्थवाद, उपयोगितावाद, आदर्श, आदर्शवाद या फिर अति यथार्थवाद। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो यहाँ पर बिल्कुल यहाँ पर बी ऑप्शन हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं एक सौ तिरासी की क्वेश्चन की बात करते हैं। कह रहा है कि यहाँ पर मीनिंग ऑफ आर्ट, फिर से देखो मीनिंग ऑफ आर्ट आ गया है। तो सभी लोग जानते हैं जो मीनिंग ऑफ आर्ट है किसकी हो जाएगी, यहाँ पर हर्बर्ट रीड की हो जाएगी। ठीक है, डांस ऑफ शिवा ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये आनंद कुमार स्वामी की हो जाएगी। ठीक है, art and art as experience ये हो जाएगी आपकी जॉन डीवी की हो जाएगी। और ये लास्ट बचा है फीलिंग एंड फोर्स, ये किसकी हो जाएगी, सुजैन लैंगर की हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर ये आपका कोड हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 184। तो यहाँ पर देखते हैं एक सौ चौरासी है, यहाँ पे कला आलोचक का नाम बताएं जिसने सौंदर्य शास्त्र में सिग्निफिकेंट फॉर्म के बारे में बात की। तो यहाँ पे जो सिग्निफिकेंट है तो इसके बारे में जो बात करी है उस सौंदर्य शास्त्र में इसको मतलब जो सौंदर्य शास्त्री हैं आपको नाम बताना है। तो बताइएगा इसका राइट आंसर आपका कौन सा है। तो यहाँ पे Clive Bell, Roger Fry, I A Richards या फिर हर्बर्ट रीड, तो कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल आपका क्लाइव बेल हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। हमारा 185 है हमारा भट्टनायक का रस निष्पत्ति से संबंधित दृष्टिकोण कहलाता है, आरोपवाद, अनुमितिवाद, भक्तिवाद, अभिव्यक्तिवाद। तो बिल्कुल आपका जो है कहलाता है वो कौन सा हो जाएगा आपका, ये तो मैंने बताया ही था, तो बिल्कुल आपका भुक्तिवाद कहलाएगा। चलिए नेक्स्ट बात कर, नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन हमारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा नवारस किस भारतीय सौंदर्य शास्त्री ने सम्मिलित किया? तो आपको पता है कि ये तो भी बहुत ज़्यादा आसान है, तो बिल्कुल यहाँ पर अभिनव गुप्त हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं एक सौ सतासी है, आलंबन व उद्दीपन किसके प्रकार हैं? तो आपने आलंबन और उद्दीपन के प्रकार पढ़े होंगे, यहाँ पर किसके प्रकार हैं? तो बिल्कुल आपके विभाव के प्रकार हैं। ठीक है, जो विभाव के प्रकार हैं, एक आपका कौन सा है, अब मतलब जो है कौन सा विभाव के, जो विभाव के प्रकार हैं वो कौन है आपके आलंबन व उद्दीपन। कौन है? एक आपके आलंबन और उद्दीपन, आप देख सकते हैं। ठीक है, कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। ठीक है, अगर यहाँ पर अनुभाव के पूछता है तो अनुभाव के कितने हो जाएंगे आपके, एक विभाव होता है एक अनुभाव, तो विभाव के तो आपके दो हैं, अनुभाव के आपके कौन से हो जाएंगे आपके तीन हो जाएंगे। ठीक है, अनुभाव के कौन-कौन से होते हैं, एक होता है आपका कायिक होता है और एक आपका मानसिक होता है और तीसरा आपका सात्विक होता है। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा।
ठीक है, तो यहाँ पर अगर नहीं दिख रहा होगा तो मैं चलो अनुभाव का बता देती हूँ। ठीक है, आपने पढ़ा होगा वैसे अनुभाव का, विभाव और अनुभाव पढ़ा होगा ना। तो यहाँ पे जो है आपका अनुभाव का कौन सा हो जाएगा, एक कायिक हो जाएगा, ठीक है, एक कायिक, और दूसरा आपका मानसिक, और तीसरा आपका कौन सा हो जाएगा, सात्विक। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बाकी इसका है आलंबन उद्दीपन हमारा विभाव से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमारा ए वन एटी एट है। यहाँ पे कुल संचारी भाव की संख्या है। तो यहाँ पे आप लोग सभी लोग जानते हैं जो संचारी भाव है, तो यहाँ पर बिल्कुल हो जाएगी आपकी तैंतीस हो जाएगी। ठीक है, आप आपका मतलब जो है याद रखिएगा, संचारी भाव याद रखिएगा। ठीक है, तो या इम्पोर्टेंट है, एग्जाम में पूछ लिया जाता है। अब भाव कितने हैं हमारे, फोर्टी नाइन। चलिए यहाँ पे बात करते हैं कौन से देश के दार्शनिक से अनुकरण का। अब देखो यहाँ पे अनुकरण की ही बात कह दी है तो आप देखते ही बिल्कुल राइट आंसर लगा सकते हैं कैसे, लेकिन अगर आप जानते हैं कि यहाँ पर जो अनुकरण का सिद्धांत है, ठीक है, वो किसका है, आपका अरस्तु का है। अगर आप अरस्तु को जानते हैं, प्लेटो को जानते हैं कि ये कहाँ के हैं, तभी आप इसको राइट आंसर लगा पाएंगे। तो यहाँ पर है अरस्तु है कोई मतलब हो गया, प्लेटो हो गया, ये कहाँ के हो जाएंगे, तो यूनान के हो जाएंगे। ठीक है, तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन भी तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे एक सौ नब्बे कह रहा है हमारा क्वेश्चन, नीचे दो कथन दिए हैं तो आपको बताना है। यहाँ पर जो एक मिनट पढ़िए आप उसको बताइएगा। यहाँ पर दिया है नीचे दो कथन दिए हैं जिनमें से एक अभिकथन ए और दूसरा तर्क ए है। तो यहाँ पर इसको पढ़ना है तो आपको बताना है। पहले अभिकथन ए को पढ़ते हैं। रंगों के द्वारा संगीत मतलब संगीत समरूप वस्तु निरपेक्ष सौंदर्य सृजन संभव है। तो यहाँ पर जो है ये इसका कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल ये राइट हो जाएगा, क्योंकि विशुद्ध सौंदर्य सृजन के लिए वस्तु सादृश्य मतलब आपको तो यहाँ पे लैंग्वेज पढ़ के ही मुझे तो ऐसा लगता है कि कभी-कभी तो मुझे लैंग्वेज ऐसी पढ़ते ही हूँ ना कि हाँ बिल्कुल सेंटेंस ठीक है तो बस मेरा बिल्कुल राइट हो जाता है। यहाँ पर हाँ ये सही लग रहा है, ठीक है ठीक है। तो आप अगर अब दो, दो एक दो बार पढ़ेंगे ना आपको लैंग्वेज ठीक लगने लगेगी ना। जैसे कि मान लो ये वाला है, अभी बात करते हैं अभिकथन, रंगों द्वारा संगीत समरूप वस्तु निरपेक्ष सौंदर्य सृजन संभव है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है मतलब जो अभिकथन ए है ये कौन सा हो जाएगा आपका राइट हो जाएगा, क्योंकि विशुद्ध सौंदर्य सृजन के लिए वस्तु सादृश्य होना आवश्यक नहीं है। तो आपको देखो ये लैंग्वेज ही देख के बिल्कुल गलत ही लग रहा होगा, क्योंकि विशुद्ध सौंदर्य सृजन के लिए वस्तु सादृश्य होना आवश्यक नहीं है। ठीक है, तो ये तो आपको ऐसी गलत ही लग रहा होगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो है आपका ए सही और कौन सा हो जाएगा यहाँ पर आर, मतलब जो ए सही है और आर आपका गलत है। ठीक है, तो यहाँ पर कौन सा है हो जाएगा आपका, एक मिनट, यहाँ पर आपका ऑप्शन है ए सही है।
ए और आर दोनों गलत है, ए गलत है, आर सही है, ठीक है। तो यहाँ पे ए सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। ए सही है, आर गलत है, ठीक है, ये चीज़ हो जाएगा। चलिए तो यहाँ पर बात करते हैं, देखो ये चीज़ होता है, आप भी जानते हैं कि अगर कोई भी चीज़ होती है कि यहाँ पर बात कर रहा है कि विशुद्ध सौंदर्य सृजन की वस्तु सादृश्य होता है, वस्तु सादृश्य नहीं होता है आपका, मतलब किससे होता है आपका, इंद्रियों से होता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखिएगा। बात करते हैं यहाँ पे एक सौ इक्यानवे है, यहाँ पर फिर से ऐसे आ गया है, तो कूट तो आपको देखो बुक पढ़नी पड़ेगी तभी आपको और अच्छे समझ में आएगा। तो यहाँ पे है कह रहा है कि यहाँ पे पहले अभिकथन ही पढ़ लेते हैं। यहाँ पे प्रत्येक कलाकृति ऐन्द्रिक अनुभूति का भावात्मक रूपांतरण है। तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो है क्वेश्चन, एक मिनट, क्वेश्चन है यहाँ पे नीचे। अब पहले हम अभिकथन पढ़ लेते हैं। पहले कह रहा है प्रत्येक कलाकृ जो कलाकृति है ऐन्द्रिक अनुभूति का भावात्मक रूपांतरण है, ठीक है, बिल्कुल है। ऐन्द्रिक मतलब हमारा क्या होता है, ज्ञानेंद्रियां, मतलब जो हमारी इंद्रियां होती हैं जैसे आँख, कान, नाक, मुंह, ये होता है ना, तो ये हमारा ऐन्द्रिक मतलब भावात्मक रूपांतरण है। तो बिल्कुल राइट है, क्योंकि बिना ऐन्द्रिक ज्ञान के भी पदार्थ रूप की सत्ता रहती है। ऐसा तो है नहीं बिना ऐन्द्रिक ज्ञान के कैसे रह सकती है, तो ये तो चीज़ आपका गलत हो जाएगा। तो राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ए सही है और आपका आर गलत हो जाएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर एक सौ बानवे की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर एक सौ बानवे कह रहा है हमारा कि यहाँ पर पहले हम अभिकथन ही पढ़ लेते हैं डायरेक्ट। जो यहाँ पर अभिकथन है, अमूर्त कला बाह्य जगत के निरूपण अस्वीकृति को निर्दिष्ट करता है। कितनी टफ लैंग्वेज है, है ना। लेकिन यहाँ पर अगर आप समझेंगे तो जैसे कि अमूर्त कला बाह्य जगत के निरूपण को, अमूर्त कला आप लोग जानते हैं ना, एब्स्ट्रैक्ट की बात कर रहा है कि कला बाह्य जगत के निरूपण के अस्वीकृति को निर्दिष्ट करता है, तो बिल्कुल करता है। अमूर्त, अमूर्त कला सौंदर्य मनोभावों को उत्पन्न करने में सक्षम विशुद्ध आकारों, तो यहाँ पे बिल्कुल आपका विशुद्ध आकार मिल ही जाता है। और रंगों की व्यवस्था के रूप में चित्रकला मूर्तिकला की परकल मतलब परिकल्पना करता है। तो बिल्कुल यहाँ पर अमूर्त जो कला होती है तो बिल्कुल करता है। तो आपको देखते ही लग रहा होगा कि दोनों बिल्कुल आपका राइट आंसर हो जाएगा, तो इसका ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए तो दोनों ही सही हैं। चलिए आप बात करते हैं यहाँ पर एक सौ तिरानवे है, तो यहाँ पर आपको थोड़ा ये चीज़ बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन आपको इससे चीज़ को आपको सीखने को मिलेगी। जो लोग नेट का एग्ज़ाम दे रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इसी टाइप से आपके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और ये 2018 में आया हुआ क्वेश्चन ही है, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं अभिकथन। मनुष्य अपने नैसर्गिक मनोभाव को बाह्य जगत के मतलब बाह्य जगत पर थोपता है, ठीक है। मनुष्य अपने नैसर्गिक मनोभाव, ठीक है, तो बिल्कुल यहाँ पर होता ही है ऐसा, ठीक है, जो मतलब मनोभाव को बाह्य जगत में थोपता है, ठीक है।
क्योंकि यहाँ पर ये मनुष्य अतृप्त इच्छाएं उसे सौंदर्य परक सृजन की दिशा में ले जाती हैं। तो यहाँ पर ये भी बिल्कुल आपका दोनों ही राइट है। तो ऑप्शन आपका कौन सा हो जाएगा? दोनों, मतलब ए और बी, मतलब ए और आर दोनों राइट है। चलिए यहाँ पे एक सौ चौरानवे की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सौंदर्य शास्त्री भारतीय नहीं है? तो आपको भारतीय तो मतलब ये तो भारतीय लग ही रहा है, ये भी तीनों ही लग रहे हैं भारतीय। तो ये आपका सांत्याना है, ये कौन से हो जाएंगे? आपके अमेरिकन हो जाएंगे। देखो जितना भी आपको मैं बता रही हूँ, यूनान के याद रखना, अमेरिकन याद करना, जर्मन के याद रखना, ये सब याद करना एग्जाम में अधिकतर पूछा जाता है। यहाँ पे बढ़ते हैं एक सौ पचानवे की तरफ। यहाँ पे एक सौ पचानवे दो दो बार लिख गया है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, मनुष्य अपने भाव को कला के द्वारा प्रकट करता है, ये किसका कथन है? तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन है, मनुष्य अपने भावों को, ठीक है, कला के द्वारा प्रकट करता है, यानी कि जो उसकी फीलिंग होती है, मनुष्य के अंदर जो भावना होती है, उसी के द्वारा वो कला के द्वारा प्रकट करता है। ये किसका हो जाएगा? तो यहाँ पर रस्किन का हो जाएगा। किसका हो जाएगा? यहाँ पर रस्किन का हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर किसकी, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं 196। यहाँ पर 196 कह रहा है सौंदर्य क्या है? तो सब लोग जानते हैं सौंदर्य क्या है, ये तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पे सौंदर्य जो किससे संबंधित है, आपका रस निष्पत्ति से संबंधित है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन वन नाइन्टी सेवन की तरफ बढ़ते हैं। कला क्या है? तो सभी लोग जानते हैं जो कला है हमारी क्या है, कलाकार की अनुभूति से परिपूर्ण चित्रण है। क्या है? कलाकार की अनुभूति से परिपूर्ण चित्रण हो जाएगा। यहाँ पे द्वंद्वात्मक सिद्धांत, तो कभी भी अगर यहाँ पर द्वंद्वात्मक सिद्धांत आता है तो आप बिना सोचे समझे किसको लगाकर आएंगे, हीगल राइट आंसर लगा के आइएगा। ठीक है, चलिए अगर यहाँ पर टॉलस्टॉय का आता है, टॉलस्टॉय का अभी आता है तो यहाँ पर संप्रेषण भी बिना सोचे समझे आप लगा के आइएगा। ठीक है, संप्रेषण, ठीक है, जो किसे कहते हैं आपका कम्युनिकेशन। अरस्तु का अगर आता है तो आप लगा के आइएगा, किसका लगा के आएंगे बताइए? तो यहाँ पे अरस्तु है तो अरस्तु का कौन सा हो जाएगा आपका इमिटेशन और मेमेसिस थ्योरी। ठीक है, अगर हम बात करते हैं यहाँ पे क्रोचे की बात करते हैं तो क्रोचे का कौन सा हो जाएगा आपका इंट्यूशन हो जाएगा। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 199 है। यहाँ पे पश्चिमी देशों के किस विद्वान का मत था कि कला के माध्यम से भाव की अभिव्यक्ति होती है ना कि विचारों की? तो आपको बताना है कि क्लाइव वेर है, हीगल है, या फिर यहाँ पर तो नाम ही मतलब है पेंटोफेक्सी, पेंटोफस्की। ठीक है, यहाँ पे क्रोचे, तो बिल्कुल इसका राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे पश्चिमी देशों के किस विद्वान का मत है। तो यहाँ पश्चिमी देशों की बात कर रहा है तो यहाँ पे जो मत है यहाँ पे किसका भाव का अभिव्यक्ति होती है ना कि विचारों की। यहाँ पे है भाव की अभिव्यक्ति होती है ना कि विचारों की, तो ये आपका क्रोचे का हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे इन्होंने कहा है, ये भी चीज़ याद रखिएगा। ठीक है, दोनों में कंफ्यूज मत होना। इन्होंने कहा है कि भाव की अभिव्यक्ति होती है ना कि विचारों की, इन्होंने विचारों को नहीं माना है।
चलिए तो यहाँ पे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 200 है। यहाँ पे कला एक प्रकार का प्रतीक है, यहाँ पे सिद्धांत के प्रतिपादक हैं, यहाँ पर अरस्तु हैं, प्लेटो है, रोजर फ्रा मतलब रोजर फ्राई हैं या फिर सुजैन के लैंगर हैं। तो यहाँ पर अभी सभी लोग जानते हैं जो इसका राइट आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा आपका, तो बिल्कुल यहाँ पे सुजैन के लैंगर हो जाएगा। ठीक है, कला एक प्रकार का क्या है, प्रतीक है, सिद्धांत का प्रतिपादक कौन हो जाएगा, तो यहाँ पे सुजैन के लैंगर हो जाएंगे। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं, यहाँ पे 201 है, नीचे दो कथन दिए हैं तो आपको बताना है। चलिए पहला कथन पढ़ते हैं, सौंदर्य पढ़ी पर मतलब सौंदर्य पूर्णतया विषयी कामना के विषय कामना की मानवीय सहज वृत्ति में संक्षिप्त है। कथन है यहाँ पर, क्योंकि मानवीय चित्त यहाँ पे जो है संतुष्टि कभी भी परिघटना से संबंधित नहीं होती। उपयुक्त कथनों को आलोक में निम्नांकित विकल्पों में कितना ज़्यादा टफ हो गया है ना, यहाँ पर ऐसे ही ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। तो ये तो आपका बता देते हैं कि यहाँ पर यही चीज़ गलत है, सौंदर्य पूर्णता से पड़ी मतलब होता है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, मतलब ये मतलब ए है आपका पहला सही है और दूसरा गलत है, तो कौन सा हो जाएगा आपका, यानी कि एक है, सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा आपका, सी ऑप्शन राइट। चलिए यहाँ पे 202 पे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 202, एक मिनट, चलिए अब ठीक है। क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पे 202 है, प्लेटो ने कलाओं की निंदा की है क्योंकि इसमें ये तत्व हैं, तो आपको बताना है। यहाँ पर ऑप्शन है, एक मिनट यहाँ पर आपको दिखना है, एक मिनट, अब क्वेश्चन कंप्लीट दिख रहा होगा, तो बताना है आपको यहाँ पे प्लेटो ने कलाओं की निंदा की है क्योंकि इसमें ये तत्व, तो यहाँ पर आपको बताना है कौन कौन से जो तत्व हैं, तो आपको बताना है। देखो प्लेटो की बात कर रहा है तो अनुकृति तो होगा ही, है ना, और यहाँ पे दूसरा आपका कौन सा हो जाएगा, मतलब सत्य नहीं है। यहाँ पे ये मत सोचना कि सत्य की अनुकृ-, अनुकृति की बात कही, यहाँ पे सत्य की बात नहीं कही है, ये मत सोचिएगा, ठीक है, ये तो आपको भड़काने के लिए यहाँ पे सत्य लिखा गया है। और कौन सा हो जाएगा आपका दूसरा, आपका मनोभाव, ठीक है, तो जो है आपका अनुकृति और मनोभाव ही आपका राइट आंसर है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, पहला और आपका चौथा, तो ऑप्शन डी आपका राइट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 203 की तरफ बढ़ते हैं, क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन, तो यहाँ पर बिल्कुल फिर से बुक आ गई है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। क्रिटिक ऑफ प्योर रीजन है कि लेखक कौन है, तो सभी लोग जानते हैं यहाँ पर इमैनुअल कांट इसके राइट आंसर हो जाएंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर 204 है, यहाँ पर नीचे कुछ दार्शनिक के नाम दिए हैं, देखते हैं कौन से दार्शनिक के नाम दिए हैं, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो है उपयुक्त का सही काल। अब देखो यही चीज़ फिर से आ गई है, तो यहाँ पर जो दार्शनिक के नाम दिए हैं तो आपको बताना है। एक मिनट यहाँ पे छोटा कर दूँ मैं, आपको बस इसमें से ये चीज़ बताना है। पहले ये चीज़ बात करते हैं, पहले चलो हम हीगल की बात कर लेते हैं। पहले अगर हम हीगल का देखते हैं, जो हीगल का टाइम पीरियड है वो कौन सा हो जाएगा आपका 1770, मैंने बिल्कुल अभी बताया था। क्रोचे का जो है टाइम वो कितना हो जाएगा आपका 1752 हो जाएगा। और यहाँ पे बॉम गार्डन की अगर हम बात करते हैं तो इनका कितना हो जाएगा आपका, कितना हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे लिख देती हूँ, यहाँ पे 1714 हो जाएगा। अब हम सुजान लैंगर की बात करते हैं तो इनका हो जाएगा आपका 1898, ठीक है।
अगर हम इसी टाइप से यहाँ पर चलते हैं तो इनका अगर हम दार्शनिक का कालक्रम बताएं तो सबसे पहले यहाँ पर आप समझ रहे होंगे किसकी बात आ रही है यहाँ पर, तो यहाँ पर बॉमगार्टन सबसे पहले हो जाएंगे। बॉमगार्टन यानी कि फर्स्ट, पहले फर्स्ट नंबर पर आपका हो जाएगा तीसरा, ठीक है, मतलब यहाँ पे है, यहाँ पे पहला ही लिख दिया, यहाँ पे एक तीसरा हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आपको कौन सा दिख रहा है, यहाँ पे हीगल का दिख रहा होगा, ठीक है, हीगल का है, मतलब 214 के बाद कौन सा हो जाएगा, हीगल का हो जाएगा। तो हीगल यानी कि पहला नंबर, ठीक है, तीसरा पहला, और आपका कौन सा हो जाएगा, फिर आपका कौन सा है यहाँ पर क्रोचे हो जाएगा, दो सौ मतलब सत्रह सौ बावन, वो सत्रह सौ बावन कह रही हूँ। यहाँ पे क्रोचे का जो टाइम है वो कितना बताया है मैंने आपको, क्रोचे का सत्रह सौ, हाँ सत्रह सौ बावन ही है आपका, ठीक है। तो यहाँ पे दूसरा हो जाएगा, तीसरा पहला दूसरा चौथा, ठीक है, राइट ऑप्शन ऑप्शन ए हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बाकी ऑप्शन बेकार हैं। <laughs> चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे किसने यह प्रमाणित किया, किसने यह प्रमाणित किया कि कला संप्रेषण है, बॉमगार्टन, हीगल, क्रोचे या फिर लियो टॉल्स्टॉय। तो आपने पता है कि यहाँ पे किसकी बात कर रहा है, संप्रेषण की बात कर रहा है, ये तो बिल्कुल अभी बताया है, यानी कि किसकी बात कर रहा है, कम्युनिकेशन की बात कर रहा है, ठीक है, किसकी बात कर रहा है, कम्युनिकेशन, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका लियो टॉल्स्टॉय हो जाएगा, ठीक है। संप्रेषण हो गया, कम्युनिकेशन हो गया, अगर आता है कभी तो आप लियो टॉल्स्टॉय ही करके आइएगा। और द्वंद्वात्मक का सिद्धांत आता है तो आप हीगल करके आइएगा। अगर आपका एस्थेटिक से संबंधित आता है तो आप बॉमगार्टन करके आइएगा। क्रोचे का अगर आता है तो आप कौन सा करके आएंगे, कौ-, कौन सा, अभी क्रोचे का बताया था ना, इंट्यूशन, इंट्यूशन का ज़रूर करके आइएगा, ठीक है। यहाँ पर ये चीज़ पूछ लिया जाता है। यहाँ पर इंट्यूशन हो गया, सहजानुभूति हो गया, अंतःप्रज्ञा हो गया, ये सब आपका कौन सा हो जाएगा, क्रोचे का हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे नवरसों के साथ वे कौन से दो रस हैं जिनमें बाद में सम्मिलित किया गया, तो ये सभी लोग जानते हैं, ये भी चीज़ याद रखना। पहले यहाँ पर जो शांत रस है वो आया, फिर उसके बाद शांत के बाद जो नवा रस के बाद कौन सा आया है आपका विभत्स और वो वात्सल्य, और कौन सा हो जाएगा आपका भक्ति रस, ठीक है, कौन सा हो जाएगा, वात्सल्य एवं भक्ति रस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर फिर से कह रहा है, यहाँ पर ये अभी कथन वाले बड़ा सर में दर्द करते हैं ना, तो यहाँ पे कभी सत्य असुंदर है, ठीक है, सभी सत्य यहाँ पर कह रहा है कि सभी अस, मतलब अत्यंत सुंदर है, ठीक है, सभी जितना भी है जो सत्य है वो अत्यंत सुंदर है। जब कलाकार को सत्य में सौंदर्य का बोध होता है तब सच्ची कला निर्मित होती है, ठीक है, ये तो बहुत लोगों का कथन है, तो ये बिल्कुल राइट हो जाएगा। क्योंकि यदि कलाकार सत्यनिष्ठ कला का सर्जन करना चाहता है तो उसे कला की जड़ों में गहराई तक पहुंचना होगा। ऐसा तो कुछ नहीं है कि मतलब, मतलब सर्जना होगा तो गहराई तक पहुंचना होगा, है ना, अगर हम ना भी पहुंचे तब भी तो हम चले जाएंगे। चलिए तो यहाँ पे कौन सा है, ए सही हो जाएगा और आर आपका गलत हो जाएगा, तो ए ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर है 208।
मिथ्स एंड सिंबल्स, ये भी बहुत ज़्यादा पुस्तक आती है, बहुत बार एग्जाम में पूछी जाती है, myths and symbols in Indian art civilization. तो आपको बताना है ये पुस्तक का, ये किसकी है पुस्तक, तो यहाँ पे सभी लोग जानते हैं किसकी हो जाएगी, यहाँ पर हेनरिक जिमर की हो जाएगी। Myths and symbols in Indian art civilization किसकी हो जाएगी ये, तो बिल्कुल यहाँ पे हेनरिक जिमर की हो जाएगी। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 209 है, अनुकरण ही कला का मूल है। ठीक है, अनुकरण ही कला का मूल है किसने कहा है, रविन्द्रनाथ। यहाँ पे किसकी बात कर रहा है, अनुकरण की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है, अनुकरण हो गया, अनुकृति हो गया, ये किसकी बात कर रहा है, तो आप समझ गए होंगे कि किसका बात कर रहा है ये, तो अनुकरण की बात कर रहा है, तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा, तो बिल्कुल अरस्तु हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं, यहाँ पर 210 की तरफ बढ़ते हैं। कला में मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है। देखो यहाँ पर बात कर रहा है अभिव्यक्ति की बात कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पर कला में देखो अभी इससे पहले क्या आया था कि कला अपने मन, अपने भावों की अभिव्यक्ति करता है, मतलब जो है यहाँ पर, मतलब जो रस्किन ने कहा था, क्या कहा था रस्किन ने कि मनुष्य अपने भाव को कला के द्वारा प्रकट करता है, मतलब जो मनुष्य होते हैं अपने भाव को कला के द्वारा प्रकट करता है, वो किसका है, रस्किन का हो जाएगा। और यहाँ पर क्या कह रहा है कि कला में मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति को मतलब अभिव्यक्ति करता है, ये विचार किसका हो जाएगा, तो यहाँ पर बिल्कुल हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर का हो जाएगा। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर, 211 है यहाँ पर, प्रसिद्ध दार्शनिक अरस्तु का शिष्य कौन है, तो ये भी सभी लोग जानते हैं, ये भी क्वेश्चन बार बार आता है, यहाँ पर आप देख ही रहे होंगे, तो बिल्कुल यहाँ पे जो अरस्तु का कौन सा हो जाएगा, प्लेटो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं, यहाँ पर 212 है, यहाँ पे कला किस भाषा का शब्द है, ये भी सभी लोग जानते हैं, तो किस भाषा का हो जाएगा, तो बिल्कुल संस्कृत हो जाएगा। यहाँ पे 213 की तरफ बढ़ते हैं, कला क्या है नामक पुस्तक क्या है, यहाँ पे कला क्या है या फिर व्हाट इज आर्ट, ठीक है, या फिर ऐसे करके पूछ सकता है व्हाट इज आर्ट जो है यहाँ पर किसका है, तो यहाँ पर किसका हो जाएगा, तो यहाँ पर बिल्कुल लियो टॉल्स्टॉय का हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 214 पर कह रहा है कि कला के द्वारा मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है। देखो यहाँ पर फिर से आ गया है कि कला के द्वारा मनुष्य अगर अपनी अभिव्यक्ति करता है या फिर कह रहा है कि कला में मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है, एक ही बात है, तो ठीक है, तो यहाँ पर दोनों ही एक ही चीज़ है, कला द्वारा मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है या फिर कला में मनुष्य अपनी अभिव्यक्ति करता है, तो एक ही बात है, तो किसका हो जाएगा, तो बिल्कुल रविन्द्रनाथ टैगोर का हो जाएगा। यहाँ पे 215 कह रहा है कि निम्न, जो निम्नांकित में से कौन हंगेरियन आर्ट क्रिटिक हैं। देखो हंगेरियन आर्ट जो है, मतलब जो है आपको पूछ रहा है कि जो हंगेरियन आर्ट क्रिटिक हैं वो कौन से हैं, ठीक है, तो आपको बताना है, तो कौन सा हो जाएगा आपका, तो यहाँ पे फेरिक कांडिस्की हो जाएंगे। कौन हो जाएंगे आपके, फेरिक कांडिस्की, ठीक है। ये है जो आपका हंगेरियन, जो हंगेरियन जो संबंधित है वो आपका किससे संबंधित है, आपका नेशनल गैलरी समकालीन से संबंधित है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे किसका कथन है कि कला एक अभिव्यक्ति है, तो ठीक है, तो यहाँ पर आपको बताना है कि जो है, चलिए तो यहाँ पर बताना है कि किसका कथन कला एक अभिव्यक्ति है।
ठीक है, तो कला एक अभिव्यक्ति है, प्लेटो, क्रोचे या फिर रस्किन। यहाँ पे देखो अभिव्यक्ति की बात कर रहा है, तो यहाँ पर जो है अभिव्यक्ति है, कला एक अभिव्यक्ति है, किसका है? तो आपको मैंने बताया था कि अभिव्यक्ति की यहाँ पे किसने बात करी है, तो यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पर रस्किन हो जाएगा। ठीक है, कौन हो जाएगा? रस्किन हो जाएगा। क्रोचे का तो आपको पता ही है, तो मैंने बता ही रखा है, तो उसको भी ज़रूर याद रखिएगा। प्रिंसिपल ऑफ आर्ट है पुस्तक किसने लिखा है? तो यहाँ पे प्रिंसिपल ऑफ आर्ट भी पुस्तक बहुत बार पूछी जाती है, तो यहाँ पे कौन हो जाएगा? प्रोफेसर कलिंग वुड हो जाएगा। ठीक है, या फिर वुड भी बोल सकते हैं, यहाँ पे वुड भी बोल सकते हैं, प्रोफेसर कलिंग वुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं। यहाँ पे दो सौ अठारह कह रहा है प्लेटो द्वारा लिखित ग्रंथ है। ये भी सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर कौन सा है, तो प्लेटो द्वारा कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर सिंपोजियम हो जाएगा। दो सौ उन्नीस की तरफ बढ़ते हैं। एस्थेटिक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया किसने किया है? ये भी बहुत ज़्यादा आसान है, तो सभी लोग जानते हैं कौन हो जाएगा, तो यहाँ पे बिल्कुल आपका बॉमगार्टन हो जाएगा। यहाँ पे जो एस्थेटिक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया है किसने? बॉमगार्टन ने किया है। दो सौ बीस की तरफ बढ़ते हैं। कला सहजानुभूति है, किस महान दार्शनिक ने इस तथ्य को स्पष्ट किया है? तो आपको बताना है हीगल, कांट, क्रोचे, प्लेटो। तो कौन सा आंसर हो जाएगा कि जो मतलब कला सहजानुभूति, देखो यहाँ पे देखो फिर से बात कर रहा है सहजानुभूति आपको बताया है, या फिर या फिर बोल सकते हैं आपका इंट्यूशन। तो मुझे लगता है कि आपका तो रट गया होगा अब, ठीक है, तो यहाँ पे इंट्यूशन का हो जाएगा, ठीक है, जो है आपका कभी-कभी एग्जाम पूछ लिया जाता है तो आप याद रखिएगा, ठीक है, ये इंट्यूशन का हो जाएगा, सहजानुभूति या फिर बोल सकता है आपका अंतः प्रज्ञा, ठीक है, ये सब आपका कौन सा हो जाएगा, क्रोचे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी मतलब ट्वेंटी का <laughs> मैं भी क्या बोल रही हूँ। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन है। यहाँ पे अरस्तु कला मतलब अरस्तु ने कला को कहा है प्रकृति की नकल, सत्य की अनुकृति, अंता मतलब क्या, मतलब क्या कहा है, तो आप समझ ही रहे होंगे यहाँ पर किसके अरस्तु ने किस क्या कहा, क्या कहा है, यहाँ पे प्रकृति की नकल कहा है, सत्य की अनुकृति नहीं कहा है, यहाँ पे प्रकृति की नकल कहा है। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर दो सौ बाईस की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय सौंदर्य शास्त्र में रस की भुक्ति होती है। देखो रस की भुक्ति की बात आ रहा है तो उसको किसकी बात हो रही है, समझ रहे हैं ना आप, तो बिल्कुल यहाँ पे भट्ट नायक की बात हो रही है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ठीक है। तो बाकी मैंने आपको बता दिया है, भट्ट लोल्लट शंकुक सब बता दिए हैं, तो उसको जरूर याद रखिएगा। पाश्चात्य सौंदर्य शास्त्र के अनुकृति सिद्धांत जो मैमेसिस थ्योरी है, तो आप समझ ही होंगे जो मैमेसिस थ्योरी के जो प्रणेता हैं यहाँ पे हीगल, कांट, प्लेटो, अरिस्टोटल। देखो यहाँ पे अरिस्टोटल का नाम दिया है, यहाँ अगर अगर मैमेसिस थ्योरी की एक बार हम बात करते हैं तो आपका जो सर्वप्रथम दिया है वो किसने दिया है, यहाँ पे प्लेटो ने दिया है, तो प्लेटो का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, यहाँ पे दो सौ चौबीस है। यहाँ पर पाश्चात्य सौंदर्य शास्त्र में उदात्त का सिद्धांत, देखो उदात्त का सिद्धांत है, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इसको भी जरूर याद रखिएगा। उदात्त का सिद्धांत है तो बिल्कुल यहाँ पर किसका हो जाएगा, यहाँ पर लॉन्जाइनस का हो जाएगा, ठीक है। उदात्त का सिद्धांत भी जरूर याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हीगल का है तो हीगल का याद करना द्वंद्वात्मक सिद्धांत, ठीक है, यहाँ पे किसका, द्वंद्वात्मक, ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा, द्वंद्वात्मक सिद्धांत है, इसको भी याद रखिएगा, ठीक है। अरिस्टोटल का भी याद रखना, मैमेसिस थ्योरी है तो इसको भी याद रखना, या फिर इमिटेशन, एक इमिटेशन वाला भी बहुत ज़्यादा पूछता है एग्जाम में, इमी, वो कौन सा? इमिटेशन वाला, ठीक है। तो चलिए यहाँ पे बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बाकी क्रोचे का भी मैंने बहुत बार बता दिया है, तो ज़रूर याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। यहाँ पे 225 कह रहा है यहाँ पर पाश्चात्य सौंदर्य शास्त्र में सहजानुभूति, देखो फिर से सहजानुभूति का आ गया है, तो मतलब बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो बिल्कुल आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर क्रोचे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे 226 है, यहाँ पर कह रहा है कि भारतीय सौंदर्य शास्त्र में रस प्रतीति में विघ्न की बात कही है, तो यहाँ पर किसने कही है? भट्ट लोल्लट, श्री शंकुक, अभिनव गुप्त या फिर भट्ट नायक। तो बिल्कुल इसका राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा? यहाँ पर अभिनव गुप्त का हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ याद रखना, जो रस प्रतीति विघ्न की बात किसने कही है यहाँ पर? अभिनव गुप्त। ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। ये वाला बहुत बार एग्जाम में आया हुआ है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर 227 है, यहाँ पे भारतीय सौंदर्य शास्त्र के अनुसार रस कला की आत्मा है, ठीक है। आपको बताना है कि भारतीय सौंदर्य शास्त्र के अनुसार रस कला की आत्मा है, यह कथन सर्वप्रथम किसका है? तो आपको बताना है कि यहाँ पे श्री शंकुक का है, भरत का है, अभिनव गुप्त या फिर पंडित राज जगन्नाथ का है। तो यहाँ पे रस कला की आत्मा है ये किसका है? तो सर्वप्रथम किसने दिया यहाँ पर? बिल्कुल आपका अभिनव गुप्त का हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक सौ दो सौ अट्ठाईस है, यहाँ पर ललित कला का तर्क संगत वर्गीकरण किसने किया है? तो आपको बताना है प्लेटो है, हीगल है, कांट है या फिर कार्ल मार्क्स हैं। तो आपको बताना है कि जो ललित कला का तर्कसंगत जो वर्गीकरण किया है, तो आप समझ रहे हैं, तो ललित कला की बात कह रहा है, तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? तो बिल्कुल यहाँ पर हीगल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे दो सौ उनतीस की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे ग्रेसिल्डा है, ठीक है, जो ग्रेसिल्डा पुलोक है, ठीक है, आप देख रहे होंगे कि इनमें से किसकी रचना की है, तो आपको बताना है विजन एंड डिफरेंस है, द स्टोरी ऑफ आर्ट है, meaning and the visual art है, या फिर यहाँ पे विजन एंड डिजाइन है। तो आपको बताना है कि इसका जो राइट आंसर है वो बिल्कुल कौन सा हो जाएगा आपका, तो यहाँ पर विजन एंड डिफरेंस जो ये वाला है आपका option A, vision and difference है, feminism, femininity and the histories of of art हो जाएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 230 पे बढ़ते हैं। फिर से आपका वही चीज़ आ गया है, तो बस आपके ज़्यादा क्वेश्चन नहीं, बस आपके 10 क्वेश्चन और बचे हैं, बस आपकी क्लास खत्म होने वाली है। द प्रिंसिपल ऑफ प्रॉक्सिमिटी पूरी डिज़ाइन में उन्हीं या सामना के प्रकार का तत्वों के लिए तर्क है, ठीक है, ये तो बिल्कुल सही है। यहाँ पर कुछ डिज़ाइन तत्वों के दोहराने से एकता का संबद्धता का भावना आती है, तो बिल्कुल यहाँ पे कुछ डिज़ाइनों को तत्वों को दोहराने से, तो बिल्कुल है, दोहराने से कोई भी चीज़ होती है उसको दोहराने से तो यहाँ पर संबद्धता की भावना आती है, तो बिल्कुल आती है, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। इस सिद्धांत में कहा गया है कि यहाँ पे संबंधित मध्य समूहबद्ध की जाए हैं, कभी भी उनके संबंध में तत्वों के रूप में ना समझा जाए, तो ये भी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो इसका ऑप्शन कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 231 की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे रस सिद्धांत को विकसित करने का श्रेय संत विद्वान को दिया जाता है, जो पहली शताब्दी ईसा पूर्व और दूसरी मतलब तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में मतलब क्या करती है, अस्तित्व में थी। तो ये आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, जब रस सिद्धांत की बात कर रहा है तो यहाँ पे बिल्कुल यहाँ पर भरत मुनि हो जाएगा। चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पर सौंदर्य प्रकृति, तो यहाँ पे सौंदर्य प्रकृति सौंदर्य की प्रशंसा से संबंधित यहाँ पे सिद्धांतों का एक समूह कहा जाता है। तो आपको बताना है कि कौन सा ऐसा समूह है, सामंजस्य, संतुलन या फिर सीक्रेट या फिर सौंदर्य शास्त्र। तो यहाँ पर आपको सौंदर्य शास्त्र पढ़ा रहे हैं तो यहाँ पे सौंदर्य शास्त्र की बात ही हो रही है। तो ठीक है, तो यहाँ पर जो है सौंदर्य प्रकृति और सौंदर्य की प्रशंसा से संबंधित, तो आपको कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे बिल्कुल आपका सौंदर्य शास्त्र हो जाएगा। ठीक है, तो ये भी चीज़ राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फिर से आपको सुमेलित करना है, तो आपको बताना है कि यहाँ पर जो सही सुमेलित है तो क्या करना है। ठीक है, यहाँ पे आपको सही चुनना है, कोई भी चीज़ है यहाँ पर गलत है। बॉम गार्टन की है, जो बॉम गार्टन की एक क्रिटिक ऑफ जजमेंट, तो बिल्कुल गलत है। जो क्रिटिक ऑफ जजमेंट है किसकी हो जाएगी, यहाँ पे कांट की हो जाएगी, यानी कि इमैनुअल कांट की हो जाएगी। प्लेटो की एस्थेटिक है, तो ये भी बिल्कुल गलत हो जाएगी, ये किसकी हो जाएगी, बॉम गार्टन की। रोजर फ्राई है यहाँ पर विजन एंड डिज़ाइन है, तो ये आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक मिनट, यहाँ पे किसका हो जाएगा आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 233 की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पर इसको भी क्वेश्चन सही कर, आई थिंक आपको अब ठीक दिख रहा होगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं सही को चुननी है। अब फिर से आपको सही को चुनना है, तो आपको जानते हैं क्रोचे ने कहा है कला सत्य की अनुकृति है, बिल्कुल नहीं कहा है। किसने कहा है, रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, इन्होंने कहा है मानव कला के द्वारा अपनी अभिव्यक्ति करता है, बिल्कुल राइट है आंसर, बस आपको राइट मिल गया, आप कुछ नहीं देखना है। <laughs> चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पर 235 की बात कर दी है, यहाँ पे किससे संबंधित है, सहज ज्ञान। देखो फिर से यहाँ पर किसकी बात कर रहा है, सहज ज्ञान की बात कर रहा है, या सहज ज्ञान या सहज अनुभूति। तो अर्थपूर्ण ज्ञान है जो सौंदर्य या कलात्मक तत्व है, लेकिन सौंदर्य वहाँ एक है। तो आप समझ रहे होंगे कि किसकी बात कर रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पर राइट आंसर आपका क्रोचे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की पढ़ पढ़ते हैं। यहाँ पर 236 कह रहा है कोई भी अर्थपूर्ण, एक मिनट यहाँ पर सही हम्म अब ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं कोई भी अर्थपूर्ण विचार रस, देखो यहाँ पे फिर से बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है यहाँ पर, रस निष्पत्ति की बात कर रहा है। देखो कोई चीज़ होती है ना, आपको देखने से ही पता लग जाता है कि किसकी है। तो रस निष्पत्ति का आपको पता ही है सर्वप्रथम सिद्धांत किसने दिया है, तो आपको पता ही किसकी बात कर रहा है, तो यहाँ पे बिल्कुल आपका भरत मुनि हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 237 है, यहाँ पे किस दार्शनिक ने यहाँ पे सौंदर्य के बारे में कहा जो केवल, ठीक है, यहाँ पर आप क्वेश्चन जो देख रहे हैं, क्वेश्चन जो देख रहे हैं मतलब पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं। चलिए यहाँ पे है जो मतलब हाँ, किस दार्शनिक के सौंदर्य के बारे में कहा है केवल कला सही अर्थों में सौंदर्य अभिव्यंजना है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको बताना है हीगल है, सिसरो है, यहाँ पर जो राइट आंसर है बता ही देते हैं, नहीं ऑप्शन में से है, तो बिल्कुल आपका हीगल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे 238 पर बढ़ते हैं। अभिनव गुप्त द्वारा नवा रस है, तो ये भी सभी लोग जानते हैं, बहुत ही ज़्यादा आसान है, तो बिल्कुल कौन सा हो जाएगा आपका शांत रस हो जाएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 239 की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे इनमें से कौन सा शब्द आठ रसों में से एक नहीं है, तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पे श्रृंगार भी है, हास्य भी है, वीर भी है, लेकिन हमारा जो रति है वो नहीं है। तो राइट ऑप्शन कौन सा हो जाएगा आपका, ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 240 की तरफ। यहाँ पर आलंबन और उद्दीपन निम्नलिखित में से, यहाँ पर बस आपके क्वेश्चन की बस इंतजार आपको बस खत्म ही होने वाला है। यहाँ पे आलंबन और उद्दीपन निम्नलिखित में से किस किसके प्रकार हैं? तो आपको बताना है भाव, अनुभाव, रस, विभाव। ठीक है, तो यहाँ पर आप समझ ही होंगे आलंबर और उद्दीपन, फिर से आपको यही चीज़ क्वेश्चन आ रहा है, तो किसकी बात कर रहा है यहाँ पर? बिल्कुल यहाँ पर विभाव की बात कर रहा है। विभाव कितने हैं यहाँ पर? दो प्रकार के हैं। ठीक है, तो इसको भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में बढ़ते हैं, यहाँ पे दो सौ इकतालीस, यहाँ पे शोक, शोक, क्रोध, भय और जुगुप्सा किस रूप में जाने जाते हैं? तो यहाँ पे आप समझ ही होंगे यहाँ पे शोक, क्रोध, भय और जुगुप्सा किसके बात कर रहा है यहाँ पर? तो यहाँ पे स्थायी भाव है, विभाव है, अनुभाव है या फिर संचारी भाव है। तो बिल्कुल आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर इसका राइट आंसर? तो बिल्कुल स्थायी भाव हो जाएंगे। ठीक है, ये जो है यहाँ पे सब क्या है, यहाँ पर किसका है, जुगुप्सा किसका होता है, जल्दी से बताइएगा। यहाँ पे है किसके स्थायी भाव हैं सारे। चलिए स्थायी भाव भी जरूर याद रखिएगा। चलिए इनमें से कौन सा रस नहीं है? श्रृंगार, जुगुप्सा, करुण, हास्य। तो यहाँ पे जो है, जो आपका कौन सा है रस, जुगुप्सा नहीं है। तो जुगुप्सा क्या है? जुगुप्सा एक क्या है, स्थायी भाव है। ठीक है, किसका है यहाँ पे? बीभत्स का। ठीक है, तो यहाँ पे यह क्या है, ये स्थायी भाव है, ये रस नहीं है। ठीक है, क्या है ये, स्थायी भाव हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दो सौ तैंतालीस की तरफ बढ़ते हैं। अनुकरण सभी कलाओं का मूल है, किसने माना है? तो बताना है आपको, कांट है, हीगल है, टॉल्स्टॉय है या फिर प्लेटो है। तो आपको बताना है कि इसका जो राइट आंसर है, अनुकरण की बात कर रहा है तो आप समझ ही होंगे अनुकरण की बात कर रहा है तो किसका हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर प्लेटो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बढ़ते हैं, यहाँ पे दो सौ चवालीस की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय सौंदर्य शास्त्र के प्रथम दार्शनिक हैं, ये भी सभी लोग जानते हैं कि जो प्रथम दार्शनिक है भारतीय सौंदर्य की बात कर रहा है, तो यहाँ पे कौन से हो जाएंगे, तो बिल्कुल यहाँ पे भरत मुनि हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर दो सौ पैंतालीस है, सौंदर्य शास्त्र के अनुसार भाव होते हैं। तो यहाँ पे सभी लोग जानते हैं कि सौंदर्य शास्त्र में जब रसी नौ होते हैं तो हमारे भाव कितने हो जाएंगे, तो बिल्कुल यहाँ पर नौ हो जाएंगे। ठीक है, चलिए यहाँ पे दो सौ छियालीस की बात कर रहा है कि यहाँ पे रस सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया है। तो रस सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया है तो आप समझ ही होंगे यहाँ पर किसकी बात कर रहा है कि यहाँ पर अगर यहाँ पर वो होता क्या कहते हैं रस निष्पत्ति हो जाता, अगर रस निष्पत्ति होता तो आप किसका करके आते, भरत मुनि का करके आते। लेकिन यहाँ पर क्या पूछ रहा है, आपका रस सिद्धांत की बात कर, कर रहा है, तो आपका कौन सा राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर, अभिनव गुप्त राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे दो सौ सैंतालीस की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे रस कितने प्रकार के होते हैं, तो सभी लोग जानते हैं कि अगर यहाँ पे भरत मुनि पूछता है तो आप आठ करके आएंगे, अगर यहाँ पे डायरेक्ट पूछता है कि रस कितने प्रकार के होते हैं तो यहाँ पे बिल्कुल आपका नो हो राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बढ़ते हैं, यहाँ पे टू फोर्टी नाइन की तरफ बढ़ते हैं, वो सॉरी टू फोर्टी एट। चलिए यहाँ पे बाहर रस भाव को शास्त्र का रूप दिया है, तो यहाँ पे आप बात कर रहे हैं कि यहाँ पे रस भाव को जो शास्त्र रूप दिया है तो समझ रहे होंगे यहाँ पे पंडित यशोधर भरत, यहाँ पर ये तो भरत मुनि अगर दिया है तो यहाँ पे भरत मुनि ही राइट आंसर लगाकर आएंगे। यहाँ पे टू फोर्टी नाइन कह रहा है कि अद्भुत रस, ठीक है, यहाँ पे अद्भुत रस का कौन सा रंग है तो आपको बताना है। देखो जितनी भी रस है उनको अभी जरूर याद रखिएगा कि अद्भुत रस का मतलब कौन सा रंग है। यहाँ पर कभी कभी जुगुप्सा का पूछ लिया जाता है, मतलब ये जितने भी हैं वीर रस है आपका, जितना भी श्रृंगार रस है सबको पूछ लिया जाता है। तो यहाँ पे अद्भुत रस का पूछा जा रहा है तो यहाँ पर कौन सा हो जाएगा आपका, तो बिल्कुल आपका पीला रंग हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। यहाँ पर बाकी मैंने आपको पूरा लिखवाया है तो आप उसको ज़रूर याद रखिएगा, ठीक है। मैंने पूरी थ्योरी कंप्लीट कराई है कि मतलब कौन सा रंग किसका है, यहाँ पे मैंने पूरा करवाया है, षडंग वाले में करवाया है आपको, ठीक है। चलिए यहाँ पे विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्रसूत्र प्रधान वृत्तियों की चर्चा है, पाँच छः नौ यहाँ पे बारह, मतलब बारह है, ठीक है। तो यहाँ पर है विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्रसूत्र प्रधान की वृत्तियों की चर्चा है, तो आपको कितना हो जाएगा, तो बिल्कुल यहाँ पर नौ हो जाएगा, ठीक है। कितना हो जाएगा आपका नौ। बाकी तो बताया है ना कि आपका जो चित्र सूत्र में कितने नौ अध्याय की बात है, और यहाँ पे जो पांचवा है वो कौन सा हो जाएगा आपका छह वृद्धि, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना, छह वृद्धि का हो जाएगा जो पांचवा नंबर का है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बात करते हैं। यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे रस का प्रमुख स्रोत है, तो आपको रस का प्रमुख स्रोत बताना है। तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पर कौन सा है, फिर से वही चीज़ पूछ रहा है कि रस का जो प्रमुख स्रोत है वो कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका नाट्य हो जाएगा, सौंदर्य नहीं नाट्य। चलिए यहाँ पे बात करते हैं हीगल ने किस कला को सर्वश्रेष्ठ माना है। ये भी बहुत ज़्यादा आसान सा क्वेश्चन है, तो सभी लोग जानते हैं यहाँ पे जो हीगल को जो सबसे श्रेष्ठ कला माना है, यहाँ पे पांच कलाओं को ललित कलाओं को में रखा था। जो उन्होंने सबसे सब प्रथम कला मानी थी, जो सबसे उच्च कला मानी थी, वो कौन सी मानी थी, यहाँ पे काव्य कला को ही माना था। और सेकंड नंबर पर यहाँ पे संगीत कला को माना था। फिर बाद में तीसरे नंबर पर उन्होंने क्या माना है, चित्रकला को माना है। और जब से सबसे निम्न कला कौन सी मानी, यहाँ पर स्थापत्य कला मानी है। यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे दो सौ तिरपन है, यहाँ पे शांत रस पहली बार किसने प्रस्तुत किया है, तो सभी लोग जानते हैं कि यहाँ पे जो शांत रस की अगर बात कर रहा है तो कौन सा राइट आंसर हो जाएगा आपका, अभिनव गुप्त राइट आंसर हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे दो सौ चौवन की बात करते हैं, ध्वनिलोक निम्नलिखित में से किसके द्वारा रचित है, तो आपको बताना है हर्ष, आनंदवर्धन, भरत मुनि या फिर नंदलाल बोस। तो इसका ध्वनिलोक है, तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर हो जाएगा तो बिल्कुल आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, आनंदवर्धन। आनंदवर्धन वाला भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, ध्वनिलोक वाला जरूर पूछा जाता है। क्वेश्चन है हमारा दो सौ पचपन है, क्या कह रहा है कि सभी नाटकीय संरचनाओं के लिए संस्कृत मतें सामान्य है। तो यहाँ पर आपके क्या बात कर रहा है कि मतलब किसकी बात कर रहा है, सभी नाटकीय संरचनाओं के लिए संस्कृत मत सामान्य शब्द है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, संस्कृत मत सामान्य शब्द है, नाटक, रूपक, प्रकरण, प्रहसन। तो इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है, प्रकरण, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं, यहाँ पर दो सौ छप्पन कह रहा है हमारा क्वेश्चन, एक मिनट, वास्तु, नेता और रस जो है आवश्यक, जो है क्या है, आवश्यक घटक हैं, ठीक है। ये क्या है आपका घटक, ठीक है। तो आपको घटक बताने हैं। रूपक, चित्रकारी, अभिनय, सामवेद, तो आपको बताना है इसका राइट आंसर है जो वास्तु, देखो क्या क्या बात कर रहा है, वास्तु यानी कि स्थान, नायक, भावनाएं, तो आप समझ रहे होंगे किसकी बात कर रहा है आपका, तो बिल्कुल आपका अभिनय की बात कर रहा है, ठीक है। किसकी बात कर रहा है, अभिनय। चलिए यहाँ पे बात करते हैं दो सौ सत्तावन का रस सिद्धांत के प्रसिद्ध वो व्याख्याकार को पहचाना है। तो यहाँ पे फिर से बात कर रहा है रस सिद्धांत, तो आपका बिल्कुल है रस सिद्धांत का किससे संबंधित हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका अभिनव गुप्त से हो जाएगा।
दो सौ अट्ठावन कह रहा है संस्कृत मूल पाठ शुरू होने वाले रस सिद्धांत का विकास जो हुआ है वो किसका हुआ है। देखो सारे क्वेश्चन करके ही जाइएगा, बस आपके दो सौ चौंसठ क्वेश्चन है, कितने हैं 264, ठीक है, तो बस खत्म होने वाले ही हैं, तो पूरे ही क्वेश्चन करके ही सोइएगा। चलिए यहाँ पे आपका फिर Topic यहाँ पर सौंदर्य शास्त्र का कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं संस्कृत मूल पाठ से शुरू होने वाले रस सिद्धांत का विकास हुआ, तो आपको बताना है यहाँ पर तो किससे हुआ है, तो सभी लोग जानते हैं, तो नाट्य शास्त्र से हुआ है। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पे 259 है, अनुभाव के कितने भेद होते हैं। देखो फिर से अनुभाव के बाद भेद आ गए हैं। अभी यहाँ पे विभाव के भेद आए थे, किसके आए थे, विभाव के। तो विभाव के कितने भेद थे, यहाँ पर दो थे। और यहाँ पे क्या था, क्या था आपका, क्या था, यहाँ पे दो विभाव के भेद थे, कौन कौन से थे, आलंबन और उद्दीपन, ठीक है। अभी कितने थे, आलंबन और उद्दीपन थे, ये कितने मतलब जो थे किसके थे, विभाव के। अब यहाँ पर पूछ रहा है आपके आलंबन, वो अनुभाव के पूछ रहा है, तो अनुभाव के कितने हो जाएंगे आपके, तीन हो जाएंगे। जो तीन कौन से हैं, एक पहला है आपका बताया ही था, एक कायिक है और दूसरा आपका मानसिक है, ठीक है। ये जो चीज़ है इंपॉर्टेंट है तो उसको भी बता ही रही हूँ, ठीक है। और दूसरा कौन सा हो जाएगा आपका, सात्विक हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है हमारा 260 है, यहाँ पे प्लेटो ने आकृति के कितने और कौन से कौन कौन से भेद बताए हैं, तो आपको बताना है कि कौन कौन से भेद बताए हैं। तो यहाँ पे दो सापेक्ष और, और निरपेक्ष, ठीक है, दो सापेक्ष और निरपेक्ष। चलिए यहाँ पे हीगल ने ललित कलाओं को कितने भागों में रखा है, तो ये भी तो सब बहुत ज़्यादा आसान सा क्वेश्चन है, तो सभी लोग जानते हैं, तो यहाँ पर पाँच हो जाएगा। बहुत बार क्वेश्चन ये रिपीट हुआ है। रौद्र रस का रंग क्या है, तो आपको जानते हैं कि रौद्र रस का जो रंग है यानी कि रौद्र यानी कि आपका किससे संबंधित है आपका, तो गुस्सा है, लाल हो जाएगा यहाँ पर है, हो जाएगा किससे, तो बिल्कुल आपका रौद्र, रौद्र है तो किससे संबंधित हो जाएगा, तो बिल्कुल आपका रेड कलर से संबंधित हो जाएगा। चलिए यहाँ पे बात करते हैं, यहाँ पर रस, रस की बात करते हैं। यहाँ पर कमेंट करके ये भी बताइएगा कि यहाँ पर क्या कहाँ गया, मैं क्वेश्चन ही वहाँ पर भूल गई। <laughs> चलिए यहाँ पर है, मैं इसका पूछने जा रही थी, हाँ रौद्र रस का, रौद्र रस जो है वो किसका, मतलब इसका जो स्थायी भाव वो क्या है, जल्दी से बताइएगा कमेंट करके। चलिए वीर रस, चलिए यहाँ पे बात क्या है, यहाँ पे रस उत्पत्ति का सबसे पहले किसने परिभाषित किया। देखो अब देखो किसकी बात कर रहा है, यहाँ पे किसकी बात कर रहा है, यहाँ पर मतलब रस उत्पत्ति का ऑप्शन है हमारे यहाँ पे अरस्तु है, अभिनव गुप्त। तो आप समझ ही गए होंगे कि यहाँ पे रस उस, मतलब रस की बात कर रहा है, तो आप बिना देखे बिल्कुल आप भरत मुनि लगा के ही आएंगे, बहुत ज़्यादा आसान है। चलिए हमारा बस इंतज़ार ख़त्म है, देखो आपके क्वेश्चन ख़त्म है, बस अब नहीं है क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, बस आपका ख़त्म हो गया आपका इंतज़ार। देखो आपका सौंदर्य शास्त्र पूरा कंप्लीट हो गया है, बिल्कुल एकदम कंप्लीट। तो मुझे नहीं लगता है कि आप सौंदर्य शास्त्र का एक भी क्वेश्चन आपका अगर रह भी जाएगा तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा, क्योंकि आप करके आ जाएंगे। अगर अलग से भी पूछता है तो मुझे लगता है कि आप करके आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे मैंने कम से कम 264, आपके सोचो टू सिक्सटी फोर क्वेश्चन करा दिए हैं यहाँ पे सौंदर्य शास्त्र के, ठीक है। तो आप इसको ज़रूर याद मतलब लर्न ज़रूर करिएगा। तो यहाँ पे चलिए द्वंद्वात्मक का सिद्धांत कह रहा है या द्वंद्ववाद का सिद्धांत कह रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पर किसका हो जाएगा, यहाँ पर हीगल का हो जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पर आपकी क्लास खत्म होती है। गुड नाइट एवरीवन, और सबके लिए चलिए गुड नाइट एवरीवन, ठीक है। तो यहाँ पर जितनी भी देखो मैं जितनी भी आपको क्लास करवाऊँ दो Topic वाइज ही करवाती हूँ, और सारे स्टूडेंट से यहाँ पे हम्बल रिक्वेस्ट है कि जो भी यहाँ पे ज्वाइन हुआ करे तो पूरी क्लास देखा करे, ताकि आपकी पूरी क्लास कम से कम एक Topic आपका ख़त्म हो जाएगा, आपको कम से कम लर्न हो जाएगा। तो यहाँ पर जितना भी है Topic वाइज ही आपकी Practice Set करवाती हूँ, तो आप उसको पूरा लर्न करिएगा, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं आपका कल दो बजे। Okay, thank you everyone and good night everyone.